Hello बच्चों, कैसे हैं आप सब लोग? Myself Amit Mahajan and I welcome you all on this incredible platform of PhysicsWallah. तो जैसा कि आपके सामने लिखा हुआ है कि आज हम स्टार्ट करेंगे periodic table, जिसको आप classification of elements and periodicity in elements भी बोलते हैं, और इसको कंप्लीट करेंगे हम वन शॉट में, ठीक है, वन शॉट में कंप्लीट चैप्टर। और उससे भी पहले अगर मैं आपको बताना चाहूं कि हमारी Inorganic Chemistry जो कि 20 डेज में हम फिनिश करेंगे उसकी सीक्वेंस क्या होगी, सीक्वेंस आपके सामने लिखी हुई है, ठीक है। और आज की क्लास में सबसे ज्यादा एम्फेसिस हम लोग किस बात पे देंगे, सामने लिखा हुआ आपके। सबसे पहले shielding constant and effective nuclear charge, atomic radii, ionization energy, electron gain enthalpy and electronegativity. आपको बता दें आज की क्लास की हाईलाइट क्या होगी। पिछले 20 इयर्स में जो क्वेश्चन आए हुए हैं, जिन जिन टॉपिक से आए हुए हैं, उनमें से like more than 75% of the questions को हम लोग इस क्लास के एंड होने तक सिर्फ एक लाइन में कंप्लीट करेंगे। Single line, yes you heard it right, जिसमें सिर्फ 4 वर्ड होंगे। कोई भी क्वेश्चन आ जाएगा इस चैप्टर का, होगा वो उस सिर्फ एक लाइन से ही कंप्लीट होगा। तो चलिए मूव करते हैं आगे, ठीक है। सबसे पहले तो वही लिखा हुआ है क्या कि हमें क्लासिफिकेशन करने की जरूरत क्या है। अरे लिथियम यहां पर पड़ा रहे periodic table में और सोडियम कहीं और पड़ा रहे, ठीक है, या periodic table ही बनाने की क्या जरूरत है। क्यों? क्योंकि अगर सारे एलिमेंट्स जिनकी प्रॉपर्टी सिमिलर है, अगर वो एक ही जगह पर अलाइंड होंगे, एक ही जगह पर प्रेजेंट होंगे, तो उनको स्टडी करना बहुत इजी हो जाता है, ठीक है। जैसे अगर मान लीजिए कोई एलिमेंट है वो एसिड से रिएक्ट करके हाइड्रोजन रिलीज करता है, तो कोई दूसरा एलिमेंट जो कि एसिड से रिएक्ट करके हाइड्रोजन रिलीज करता है, उनको इकट्ठे रख देंगे तो नेक्स्ट टाइम से उनकी किसी और के साथ रिएक्शन कराना, उनको स्टडी करना क्या हो जाएगा, बहुत इजी हो जाएगा। इसी के लिए हमें क्या जरूरत पड़ी, क्या बनाने की जरूरत पड़ी, that is periodic table. Periodic table में क्या होता है, जिन जिन एलिमेंट्स की प्रॉपर्टी सेम होती है, वैलेंस इलेक्ट्रॉन सेम होते हैं। वैलेंस इलेक्ट्रॉन मींस जो कि आउटरमोस्ट शेल में इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, उन सबको एक ही जगह पर रख दिया जाता है, ठीक है। ये जो इंग्लिश लिखी हुई है ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, जहां पर ज्यादा होगी वो मैं जरूर बात करूंगा, ठीक है। जो लिखा हुआ है वो समझा जरूर दिया। नेक्स्ट, क्लासिफिकेशन करने की सबसे पहले किसने जरूरत, किसने किया सबसे पहले क्लासीफाई, that is Dobereiner ने। डॉबरेनियर ने क्या बोला था, तीन चीजें बोली थी, सिंपल इंग्लिश में आपको समझा देते हैं। क्या, पहली बात, उसने थ्री थ्री एलिमेंट्स का ग्रुप बनाया था। कितने एलिमेंट्स का ग्रुप बनाया था? थ्री थ्री एलिमेंट्स का। जैसे एक उसने ग्रुप बनाया था ये वाला, लिथियम, सोडियम, पोटेशियम, ठीक। और इनको अरेंज कैसे किया था? In the order of increasing एटॉमिक मास, यानी कि जिसका भी एटॉमिक मास कम है वो सबसे पहले, फिर उससे ज्यादा वाला, फिर उससे ज्यादा वाला। ठीक, तीसरी बात जो बोली थी उसने वो ये बोली थी कि जो मिडल वाला, ये वाला जो है, इसका एटॉमिक मास फर्स्ट और थर्ड वाले की एवरेज के इक्वल होगा, फर्स्ट और थर्ड वाले की एवरेज के इक्वल होगा। मिडल वाले का एटॉमिक मास निकाल के देख लेते हैं। Atomic mass of sodium, lithium का एटॉमिक मास कितना होता है? दैट इज 7। पोटेशियम का कितना होता है? 39। 7 plus 39 divided by 2 comes out to be कितना आ जाएगा? 23। और वाकई सोडियम का एटॉमिक मास भी 23 ही होता है। ठीक है, जो टॉपिक्स लेस इंपॉर्टेंट होंगे उन पे थोड़ा टाइम कम लगाएंगे, जो ज्यादा इंपॉर्टेंट होंगे ऑब्वियसली हमारा मकसद इस क्रैश कोर्स का यही है, ठीक है, कि उस पर ज्यादा टाइम लगाएं और उससे ज्यादा क्वेश्चंस कराएं। ये कुछ जो उसने ग्रुप्स बनाए थे उनके बारे में जानकारी दी गई है। एक कौन सा बनाया गया था? Lithium, sodium, potassium, chlorine, bromine, iodine, phosphorus, arsenic, antimony, sulphur, selenium, tellurium और calcium, strontium and barium. Sir क्या ऐसे ही ये याद करने पड़ेंगे? थोड़ा मुश्किल हो जाएगा अगर इस तरह से याद करने की कोशिश करेंगे तो। तो उसके लिए आपको प्रॉब्लम ना आए, ठीक है, आपको प्रॉब्लम ना आए उसके लिए हमने क्या कर रखा है कि एक निमोनिक बना रखा है, और वो है क्या निमोनिक, बस चेक करिए क्या है। दैट इज सीबीआई के पास, ठीक है, जो कैपिटल लेटर्स में लिख रहा हूं उनको कैपिटल में लिखना, जो स्मॉल में लिख रहा हूं उसको स्मॉल में लिखना, ठीक है। सीबीआई के पास सस्ती, जिसको चीप भी बोलते हैं आप, आई लव चीप थ्रिल्स है ना, और लिपस्टिक होती है जो वो के सबको देती है। अगर कोई सीबीआई के हत्थे चढ़ जाए तो मैं तो नहीं चाहूंगा कि आप उनमें से हो जो सीबीआई के पास कभी अगर आपको जाना पड़े तो। तो जरा ध्यान से देखिए क्या किया हुआ है, जहां जहां पर ये कैपिटल लेटर्स इकट्ठे हैं, जैसे यहां पर ये वो ग्रुप है, कौन कौन सा है ये? Chlorine, bromine, iodine, C for chlorine, B for bromine, I for iodine. ये कौन सा ग्रुप है sir? That is phosphorus, arsenic, और ये कौन सा है? एंटीमनी, एस बी, ठीक है। ये कौन कौन सा है? एस, एस और टी से पहला सल्फर है, फिर सेलेनियम है और फिर टेलुरियम है।
उसके बाद ये लिपस्टिक, इसमें थोड़ा सा बस ध्यान दीजिएगा, एल तो लिथियम है, एस सोडियम है, सोडियम ने पहले आना, बस इतना थोड़ा ध्यान दीजिएगा, और पी स्टैंड्स फॉर पोटेशियम है। अगर increasing order of atomic mass में भी आप लगा रहे हैं, बस थोड़ा सा यहां पर ध्यान दीजिएगा, बाकी तो एज इट इज दे ही रखें, ठीक है। और ये है calcium, strontium, barium. Previous year में ऐसा क्वेश्चन आ चुका है जिसमें क्या पूछा हुआ था, which of the following combination जो डॉबरेनियर्स लॉ ऑफ ट्रायड्स ने नहीं दिए थे, तो इनमें से वो कॉम्बिनेशन जो होगा वो डॉबरेनियर लॉ ऑफ ट्रायड ने दिए थे, इसके अलावा कोई और होगा तो वो डॉबरेनियर लॉ ऑफ ट्रायड्स ने नहीं दिए थे डॉबरेनियर ने, ठीक है। चलिए जी आगे बढ़ते। नेक्स्ट क्या है, न्यूलैंड्स लॉ ऑफ ऑक्टेव्स। इसने भी क्या बोला था, जैसे डॉबरेनियर ने क्या था, elements arranged in the order of increasing atomic mass, इसने भी वही किया था, एलिमेंट है ना भेड़ चाल जिसे बोलते हैं, तो elements arranged in the order of increasing atomic mass, ठीक है सर। फिर फर्क क्या है, फर्क यह है कि इसने पता क्या बोला था कि हर एट्थ एलिमेंट की प्रॉपर्टी सिमिलर है। जैसे जो इसने अरेंज किया था न्यूलैंड ने, मैं वो बता रहा हूं, दैट इज, ठीक है, hydrogen, lithium, beryllium, boron, carbon, nitrogen, oxygen और फिर फ्लोरीन, ठीक है। जैसे हीलियम आप देख रहे हैं नोबल गैसेस उस समय तक डिस्कवर नहीं हुई हुई थी, ठीक है। इसके नीचे फिर सोडियम आएगा, फिर, अ, मैग्नीशियम आएगा एंड सो ऑन, ऐसे ही चलता रहा। जैसे वही है ना, सा रे गा मा पा धा नी सा, बस इतना ही है जी। तो न्यूलैंड ने दो बातें बोली थी, क्या एलिमेंट को अरेंज किया था in the order of increasing atomic mass, ठीक है सर। दूसरा क्या प्रॉब्लम थी कि दूसरी क्या बात बोली थी इसने, क्या कि properties of every eighth element is similar. तो हाइड्रोजन की प्रॉपर्टी किसके साथ सिमिलर होगी, फ्लोरीन के साथ। लिथियम की प्रॉपर्टी किसके साथ सिमिलर होगी, सोडियम के साथ, एंड सो ऑन, ऐसे ही चलता रहेगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते। नेक्स्ट लॉथर मेयर की क्लासिफिकेशन थी। न्यूलैंड की ऑक्टेव की अगर कोई लिमिटेशन पूछे तो वो लिमिटेशन ये थी कि आफ्टर एटॉमिक नंबर 20 न्यूलैंड की क्लासिफिकेशन जो है वो रॉन्ग पाई गई थी, ठीक है। अच्छा, अब बात करते हैं लॉथर मेयर की क्लासिफिकेशन। इसने भी एलिमेंट्स को in the order of increasing atomic mass बोला ना, भेड़ चाल, बस वही चलता जा रहा है, जो एक ने कर दिया वही सारे उसके पीछे पीछे लगे जा रहे हैं, ठीक है। In the order of increasing atomic mass, ठीक है। ग्राफ जो इसने बनाया अब की बार वो किसके बारे में बनाया, एक तरफ एटॉमिक मास जो कि बढ़ता जा रहा है, दूसरी तरफ एटॉमिक वॉल्यूम। सर क्या ये ग्राफ याद करना पड़ेगा? नहीं, बिल्कुल भी नहीं, ठीक है। सर क्या बात पता होनी चाहिए हमें लॉथर मेयर की क्लासिफिकेशन में? बस ये पता होना चाहिए, ये ग्राफ जो आपको नजर आ रहा है, मैं थोड़ा सा इसको डार्क कर देता हूं ताकि आपको परेशानी ना हो। Just give me a sec.
जी, बस करना क्या है वो बात सुनिए सिर्फ, ठीक है। ये जो पीक्स है कर्व की, बस याद क्या करना है आपको कि जो पीक्स है, ये देखो पीक, यहां पर लिथियम है, सोडियम है, पोटेशियम है, रुबिडियम है, सीजियम है, बस यही लाइन आपको पता होनी चाहिए कि लोथर मेयर के कर्व में, ठीक है, क्या जो पीक्स थी कर्व की वो किसने ऑक्यूपाई करी थी, अल्कली मेटल्स ने, फर्स्ट ग्रुप मेटल में, that is lithium, sodium, potassium, rubidium, caesium, francium, ठीक है। और बात करते हैं, ठीक है, जो ascending part of the curve है, असेंडिंग पता है ना, कर्व ऐसे जा रहा है, ठीक है, जो असेंडिंग पार्ट बढ़ता हुआ जो पार्ट है, यहां पर देखो, ये देखो क्लोरीन है, ब्रोमीन है, आयोडीन है, ठीक है, यानी कि ascending part of the curve में कौन है। I hope आप जो मैं बातें बता रहा हूं वो लिख रहे होंगे, नोट्स बनाएंगे, क्योंकि सिर्फ वीडियो देखने का फायदा तभी होगा जब आप इसको बाद में रिवाइज कर पाएंगे, जब इसका जो एग्जाम में क्वेश्चन आएगा आप उसे सॉल्व कर पाएंगे। मकसद इस वीडियो का वो है जी, ठीक है। क्या peak of the curve occupied by alkali metals, खत्म, ठीक है। Ascending part of the curve में कौन है, हैलोजन्स। हैलोजन्स पता है ना, क्लोरीन, क्लोरीन, ब्रोमीन, आयोडीन। तो ये देखो क्लोरीन नजर आ रहा है, ब्रोमीन नजर आ रहा है, आयोडीन नजर आ रहा है, ठीक है। और जो descending part of the curve है, डिसेंडिंग पार्ट, वो देखो वहां पर कौन है, that is alkaline earth metals, second group के metals, that is beryllium, magnesium, calcium, strontium, barium. ये देखो डिसेंडिंग पार्ट में ये रहा बेरिलियम, मैग्नीशियम, कैल्शियम, स्ट्रॉन्शियम भी होगा और यहां कहीं बेरियम भी होगा, ये रहा, जिनको हमने सर्कल से डिनोट कर दिया है, ठीक है। बस ये तीन पॉइंट पता होने चाहिए, peak alkali metal, ascending part halogens, descending part that is alkaline earth metals, ठीक है। और जो बॉटम होगा कर्व में, ठीक है, जो बॉटम बिल्कुल जिसे नीचे वाली पोजीशन बोलेंगे, वहां पर जनरली डी ब्लॉक के एलिमेंट्स प्रेजेंट है या मेटल्स प्रेजेंट है, खत्म जी, और कुछ नहीं पढ़ना इसमें, ठीक है। अब अगली classification that is Mendeleev's classification. Mendeleev ने क्या बोला था, मेंडलीव ने भी एलिमेंट्स को अरेंज किया था in the order of increasing atomic mass. देख रहे हो अभी से लेके शुरू तक वही चलता जा रहा है, ठीक है, in the order of increasing atomic mass, ठीक है। इसने बोला था प्रॉपर्टीज जो है एलिमेंट की वो एटॉमिक मास पे डिपेंड करती है, ठीक है सर। इसकी अच्छी बात पता क्या थी कि इसने, इसने कितने एलिमेंट्स को क्लासिफाई कर दिया था, that is 63 elements को क्लासिफाई कर दिया था। उस समय तक टोटल 63 एलिमेंट्स को क्लासिफाई करने वाला पहला साइंटिस्ट था, that is Mendeleev, ठीक है। और, अ, इनर्ट गैसेस उस समय, अ, डिस्कवर नहीं हुई थी, ठीक है। हालांकि मेंडलीव का periodic table भी उसके बाद थोड़ा सा मॉडिफाई हुआ था, उसमें ऐड हो गई थी, बट जो रियलिटी में मेंडलीव में दे दिया था उसमें इनर्ट गैसेस प्रेजेंट नहीं थी, ठीक है। 63 एलिमेंट्स, ठीक है। और इसने हॉरिजॉन्टल रोज को क्या बोला था? पीरियड्स बोला था, और वर्टिकल कॉलम्स को क्या बोला था? ग्रुप्स बोला था, ठीक है। सेवन हॉरिजॉन्टल रोज थी जिनको इसने क्या बोला था? पीरियड्स बोला था, और एट वर्टिकल कॉलम्स थे जिसको इसने क्या बोला था? ग्रुप बोला था, ठीक। तीसरी एक और बड़ी अच्छी बात थी कि जो जो एलिमेंट उस समय तक डिस्कवर नहीं हुए थे, ये उनके लिए कहीं ना कहीं उस, अ, उनके ग्रुप में ही एक जगह छोड़ के गया था। जैसे एल्यूमिनियम के नीचे ये जगह छोड़, वैकेंट स्पेस छोड़ के गया था उन एलिमेंट्स के लिए जो उस समय तक डिस्कवर नहीं हुए थे। सिमिलरली सिलिकॉन के नीचे भी ये एक खाली वैकेंट स्पेस छोड़ के गया था, ठीक है। वो क्या थी? एल्यूमिनियम के नीचे वाले को ये बोल के गया था कि एल्यूमिनियम जैसा एक एलिमेंट डिस्कवर होगा, ठीक है, जिसकी प्रॉपर्टी एल्यूमिनियम के जैसी होंगी। और नाम पता क्या देके गया था उसे? उसे नाम देके गया था एक्का एल्यूमिनियम। और बात वाकई वो बात सच भी साबित हुई, ठीक है। गैलियम जब डिस्कवर हुआ उसकी प्रॉपर्टीज बिल्कुल एल्यूमिनियम जैसी ही थी, ठीक है। सिमिलरली सिलिकॉन के नीचे भी ये जगह खाली छोड़ के गया था, बोल के गया था कि सिलिकॉन जैसा, एका सिलिकॉन मतलब सिलिकॉन जैसा एक कोई एलिमेंट डिस्कवर होगा जिसकी प्रॉपर्टी सिलिकॉन जैसी होंगी, अभी तक डिस्कवर नहीं हुआ है तो उसके लिए मैंने खाली जगह छोड़ दिया, ठीक है। और वाकई ऐसा हुआ भी, बाद में जर्मेनियम पाया गया जिसकी प्रॉपर्टी सिलिकॉन जैसी ही थी, ठीक है। अच्छा, गैलियम के बारे में आपको एक स्पेशल चीज भी बताता हूं, ठीक है। गैलियम का मेल्टिंग पॉइंट अप्रॉक्सीमेटली 28 डिग्री सेल्सियस से 30 डिग्री सेल्सियस के बीच में होता है, यानी कि अगर उसे आप अपने हैंड में रखेंगे, ठीक है, तो वो मेल्ट हो जाएगा, ठीक है, क्योंकि हैंड का टेम्परेचर कितना है आपको पता ही है, that is 37 degree Celsius, ठीक है। तो आपको एक छोटी सी चीज बताता हूं, जस्ट वेट ए सेक। आपने मैजिशियंस के साथ ये देखा होगा कि कभी-कभी मैजिशियंस क्या करते हैं, एक स्पून लेते हैं और स्पून को अपने हैंड में ऐसे रब करते हैं, ठीक है, और रब करते करते आप देखेंगे ये स्पून जो है ये क्या हो जाएगा, बेंट हो जाएगा। स्पून ऐसे होता है ना, वो ऐसे हो जाएगा, बेंट हो जाएगा, ठीक है। वो बेसिकली पता क्या करते हैं, एक स्पून लेते हैं, ओरिजिनल स्पून, उसको बीच में से यहां से काट देते हैं, ठीक। उसके बाद एक इनका, अ, मोल्ड लेते हैं, ठीक है, स्पून का मोल्ड, मोल्ड समझते हो, जिसमें चीज कोई जमाई जाती है, जैसे कुल्फी जमाते हैं आप, ठीक है, ऐसे स्पून का मोल्ड होता है, उस मोल्ड लेते हैं और उसमें गैलियम को मेल्ट करके यहां पर डाल देते हैं, ठीक, यानी कि इतने हिस्से में क्या है गैलियम, उसके ऊपर से पॉलिश कर देते हैं, फिर इसको फ्रीज करने के लिए रख देते हैं, फ्रीजर वगैरह में रख देते हैं, ठीक। जैसे ही वो स्पून को बाहर निकालते हैं, स्टेज पे ले आते हैं ऑडियंस के लिए, ठीक है, फिर अपने हैंड में रखते हैं और अपने हैंड से उसी यहाँ से पकड़ा होता है उन्होंने, जहां पर वो गैलियम लगा रखा उन्होंने, वहां पर उसको ऐसे हीट देते हैं हैंड से, ठीक है। आप पहले तो ठंडा था फ्रीजर में तो मेल्ट नहीं होगा ऑब्वियसली, ठीक है, बट जैसे ही हैंड में रखेंगे यहाँ पर उसको हीट देंगे। हीट कितनी दे रहे हैं, 37 डिग्री सेल्सियस, जो कि गैलियम के मेल्टिंग पॉइंट से क्या है, ज्यादा। तो बीच वाला हिस्सा जहां से ये जुड़ा हुआ था स्पून वो पिघलना शुरू हो जाएगा, तो स्पून जो है वो क्या शुरू हो जाएगा, बेंट होना शुरू हो जाएगा। So that's how they use, ठीक है, दिस ट्रिक। चलिए जी, ठीक है, तो मेंडलीव की जो अच्छी अच्छी बातें थी वो तो हमने बता दी, बट इसकी प्रॉब्लम्स क्या क्या थी वो भी सुनिए, ठीक है। क्या पहला, पोजीशन हाइड्रोजन की अनसर्टेन थी। क्यों? क्योंकि हाइड्रोजन की कुछ properties alkali metals that is first group से मिलती हैं, कुछ किससे मिलती हैं, हैलोजन से मिलती हैं, सेवनटीन ग्रुप वालों से, तो इसको खुद भी उसके बारे में कुछ भी पता नहीं था, ठीक है। No separate position given for isotopes, ठीक है, क्योंकि आइसोटोप्स होते क्या है, एलिमेंट जिनका एटॉमिक नंबर सेम होता है बट मास नंबर डिफरेंट होता है। ये जैसे ये देखो हाइड्रोजन के थ्री आइसोटोप्स है बेटा, तीनों का एटॉमिक मास जो है वो क्या है, अलग अलग। अगर तीनों का एटॉमिक मास अलग अलग है तो periodic table में इसकी कितनी जगह होनी चाहिए, तीन होनी चाहिए, जो कि पॉसिबल नहीं है। एक एलिमेंट की कितनी जगह होंगी periodic table में, सिर्फ एक, ठीक है। तो इसके बारे में भी ये एक्सप्लेन नहीं कर पाया था। No separate group for lanthanide and actinoids, उनके बारे में कुछ बता के नहीं गया था कि कहां पे रखना है, ठीक है। और कई बार तो ग्रुप्स में कोई सिमिलैरिटी भी नहीं थी, बस उनको ऐसे इकट्ठे रख दिया हुआ था, ठीक है। And last and the most important जिसमें से क्वेश्चन आ सकता है वो ये रहा, वो ये रहा। कहने को तो इसने बोल दिया था कि मैंने एलिमेंट्स को अरेंज कैसे किया in the order of increasing atomic mass, ठीक है। बट यहां पर इसकी कुछ प्रॉब्लम्स थी जो ये सॉल्व नहीं कर पाया। जैसे ये देखिए, कोबाल्ट और निकल लिखना था, ठीक है, एक मिनट बेटा, यहां पर जैसे ये देखिए आर्गन और पोटेशियम वाला देख लीजिए, इसको यहां से रब कर देते हैं, जिसने टाइप किया उनसे गलती हो गई है, ठीक है, कोई बात नहीं। आर्गन और पोटेशियम का एग्जाम्पल ही बताना है हमें तो, वैसे वो वहां पर किसी और का बताना था बट थोड़ा गलती हो गई उनसे, कोई बात नहीं, ठीक है। आर्गन और पोटेशियम के बारे में अगर हम बात करें तो ठीक है, आर्गन का एटॉमिक वेट कितना देर है, 39.9, पोटेशियम का कितना है, 39, ठीक है। तो ऑब्वियसली पहले कौन आना चाहिए था, पहले आना चाहिए था पोटेशियम और फिर आना चाहिए था आर्गन आना चाहिए था, बट इसने जो periodic table बनाया था उसमें आर्गन पहले रख दिया था और पोटेशियम बाद में रख दिया था, ठीक है।
तो ये इसके डिफेक्ट्स थे, ठीक है। इन सारे डिफेक्ट्स के बाद ये बंदा आया मोस्टली, बड़ा ही शानदार था। इसने क्या क्या बोला पहले वो समझते हैं, फिर चैप्टर में आगे बढ़ते हैं। मोस्टली ने क्या बोला कि जब भी किसी इलेक्ट्रॉन को किसी ऐसे मेटल पर स्ट्राइक करते हैं, अच्छा ये जो इलेक्ट्रॉन है ना इसकी स्पीड बहुत ज्यादा है, स्पीड बहुत ज्यादा है, ठीक है, किसी मेटल पर स्ट्राइक करते हैं जिसका हाई एटॉमिक नंबर हो या मास हो, बेटा एटॉमिक नंबर ज्यादा होता है तो एटॉमिक मास भी क्या होता है, ज्यादा ही होता है, ठीक है। चलिए हाँ, तो जब भी इलेक्ट्रॉन को स्ट्राइक करेगा किसके ऊपर, किसी ऐसे मेटल पर जब हाई एटॉमिक नंबर होता है तो इसमें से एक्सरेज निकलती हैं, ठीक है सर। इसने क्या किया मोस्ले ने, ये मेटल चेंज करता रहा, कभी गोल्ड रख लिया, कभी सिल्वर रख लिया, कभी कॉपर रख लिया, कभी आयरन रख लिया, ठीक है। यहां से एक्सरेज निकली, उनकी फ्रीक्वेंसी होगी ऑब्वियसली एक्सरेज की कुछ ना कुछ, डिफरेंट डिफरेंट एटॉमिक मास होंगे, आयरन का अलग होगा, कोबाल्ट का अलग होगा, निकल का, कॉपर का, जिंक का, ठीक है, सबका एटॉमिक मास अलग अलग होगा, सबकी फ्रीक्वेंसी अलग अलग होगी, ठीक है। उसने इसका ग्राफ बना लिया, एक तरफ क्या रखा एटॉमिक मास मेटल्स का, एक तरफ क्या रखा फ्रीक्वेंसी ऑफ एक्सरेज, ठीक है। ग्राफ बनाया तो क्या हुआ ग्राफ बनाने के बाद, ये देखिए ग्राफ कुछ ऐसा आया जो कि लीनियर नहीं था, बीच बीच में ये कुछ ऐसा है, फिर देखो यहां पर भी लीनियर नहीं है, कहीं ऊपर कहीं नीचे, ऐसा चलता जा रहा है, ठीक है। यानी कि फ्रीक्वेंसी जो है वो एटॉमिक मास पर डिपेंड नहीं कर रही होनी तो बिल्कुल स्ट्रेट लाइन चाहिए थी ना, बट स्ट्रेट लाइन नहीं है भाई। अगर एटॉमिक मास बढ़ रहा है तो फ्रीक्वेंसी भी बढ़नी चाहिए, या एटॉमिक मास अगर बढ़ रहा है तो फ्रीक्वेंसी कम होनी चाहिए। यहां पर बढ़ तो रही है बट लीनियरली नहीं बढ़ रही। लीनियरली कहने का मतलब बढ़ रही है, फिर कभी बढ़ गई, कम हो गई, फिर बढ़ रही है, फिर कम हो गई, फिर बढ़ गई, मतलब कि कोई रेगुलर वेरिएशन नहीं है, ठीक है। उसको बाद समझ आ गई, इसका मतलब फ्रीक्वेंसी जो कि एक प्रॉपर्टी है वो एटॉमिक मास पर डिपेंड नहीं कर रही। इसने वही एक्सपेरिमेंट दोबारा किया, अब की बार फ्रीक्वेंसी ऑफ एक्सरेज को एटॉमिक नंबर रखा, नीचे क्या रखा अब की बार मेटल्स का एटॉमिक नंबर, और क्या पाया कि एक रेगुलर वेरिएशन आया, बिल्कुल एक रेगुलर वेरिएशन आया, स्ट्रेट लाइन आई। इसका मतलब फ्रीक्वेंसी एटॉमिक नंबर पर डिपेंड करती है, फ्रीक्वेंसी एक प्रॉपर्टी है, अगर प्रॉपर्टी एटॉमिक नंबर पर डिपेंड करती है तो बाकी सारी प्रॉपर्टीज भी किसके ऊपर डिपेंड करेंगी, एटॉमिक नंबर पे डिपेंड करेंगी, ना कि एटॉमिक मास पे डिपेंड करेंगी। इसी कारण, इसी कारण जो आ-, अगला मॉडर्न पीरियोडिक लॉ या मॉडर्न periodic table जो दिया गया वो इसी के ऊपर दिया गया। क्या था वो, क्या कि properties of element, properties of element depend upon atomic number, depend upon atomic number, ना कि एटॉमिक मास। ठीक है जी, इसी के बेस पे जो periodic table बनाया गया वो हम सबको पता ही है। थोड़ा सा यहाँ पर लाइट आ रहा है तो वो कोई इशू है ही नहीं आपको, इतना तो आपको पता ही है। मॉडर्न periodic table लिखा हुआ है जिसमें वर्टिकल कॉलम्स जो थे वो किसको रिप्रेजेंट कर रहे थे बेटा? जो वर्टिकल कॉलम्स थे वो किसको रिप्रेजेंट कर रहे थे सर? वो रिप्रेजेंट कर रहे थे ग्रुप्स को। और ग्रुप्स का नंबर कितना था सबको पता, that is 18, that is 18। और जो हॉरिजॉन्टल लाइंस हैं उनको क्या बोला था इसने? पीरियड्स। और ये कितने हैं? दैट इज 7। कितने हैं? 7। ये जो हॉरिजॉन्टल रोज हैं, ये फर्स्ट रो हो गई ये हाइड्रोजन हीलियम वाली, फिर लिथियम वाली सेकंड, सोडियम वाली third, potassium fourth, rubidium five, caesium sixth and francium वाली लास्ट तक क्या होगी? दैट इज सेवंथ, सेवन पीरियड्स। और जो वर्टिकल कॉलम्स है वो क्या है? ग्रुप्स। और वो कितने होंगे? दैट इज 8। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट है nomenclature of the elements with atomic number greater than 100। ठीक, जब भी अगर कोई, जैसे, जैसे घर में कोई बेबी होता है ना, बेबी बॉर्न नहीं होता है, ठीक है, सबसे पहले तो उसको कोई घर वाले जो है वो प्यार से कोई ना कोई उसका नाम रख देते हैं, गुड्डू, बाबू, सोना, ठीक है, गुड़िया, जो भी है, ठीक है। एंड फिर उसके बाद थोड़े दिनों बाद, ठीक है, उस बच्चे का जो है वो रियल नेम रख रखा जाता है। सिमिलरली यहाँ पर भी ऐसा ही होता है, जब भी कोई periodic table में अगर कोई 118 एलिमेंट्स में से कोई एलिमेंट न्यू डिस्कवर हो जाए तो पहले तो उसका एक आईयूपीएसी अपने हिसाब से एक नाम रख देती है, फिर कुछ सालों के बाद उसका एक रियल नेम रखा जाता है। ठीक है, जैसे अगर एटॉमिक नंबर ग्रेटर देन 100 है तो नॉमेनक्लेचर कैसे लिखा जाएगा वो ये देखिए। अगर डिजिट 0, ये डिजिट जो है वो एटॉमिक नंबर का डिजिट है, क्वेश्चन भी करेंगे इसके ऊपर। 0 है तो नेम में निल आएगा, एब्रीवेशन जो यूज होगा, सिंबल लिखने में जो एब्रीवेशन यूज होगा वो एन होगा। 1 के लिए अन, यू, 2 के लिए बाई, बी, 3 के लिए ट्राई, टी, 4 के लिए क्वाड, क्यू, फिफ्थ के लिए पेंट और पी, 6 के लिए हेक्स और एच, 7 के लिए सेप्ट और एस, 8 के लिए ऑक्ट और ओ, 9 के लिए इन और ई। ठीक है, मैं करके दिखाता हूं, ज्यादा अच्छे तरीके से समझ तब आएगा। जैसे write, write atomic number and name, atomic number, name and symbol. Atomic number बेटा गिवन होगा, write the name and symbol of element with atomic number 114। पहले ऐसा करते हैं, क्या क्या लिखना है हमें? एक तो लिखना है बच्चे नाम लिखना है और सिंबल लिखना है। जब आपको एटॉमिक नंबर कितना दे रखा है, दैट इज 114, एटॉमिक नंबर 114। बेटा 1 के लिए अगले जो अभी periodic table में ये जो पेज पे लिखा हुआ था, अगले वाले पेज पे क्या था, अन, फिर उसके बाद एक और 1 है तो उसके लिए फिर दोबारा अन, फिर 4 है दैट इज क्वाड, और लास्ट में क्या है, आई यू एम। जब भी नाम लिखेंगे, जब भी नाम लिखेंगे तो लास्ट में क्या लगा देंगे, आई यू एम। देखो जरा नाम क्या बन गया, दैट इज अन, अन क्वाडियम। ठीक, पहले वाला लेटर कैपिटल आएगा, बाकी सारे क्या आएंगे, स्मॉल आएंगे। ठीक है सर, ये तो नेम हो गया। सिंबल कैसे लिखेंगे सर? सर सिंबल कैसे लिखेंगे? 1 के लिए सिंबॉलिक रिप्रेजेंटेशन था यू का, ठीक है, तो यानी कि यू दो बार आएगा, ठीक है। बट जब यू भी लिखेंगे हम लोग, जब यू भी लिखेंगे हम लोग, पहला लेटर कैपिटल में आएगा, बाकी सब स्मॉल में आएंगे, यानी कि पहला वाला यू कैपिटल में, नेक्स्ट वाला यू स्मॉल में, उससे नेक्स्ट वाला क्यू, ठीक है, दैट इज यू यू क्यू। चलिए आगे बढ़ते हैं। साथ साथ क्वेश्चन इस कारण कर रहे हैं ताकि अगर किस तरह कोई क्वेश्चन आ जाए तो आप कर सकें। ये भी एक बड़ा इंपॉर्टेंट टॉपिक है। क्या क्या फाइंड आउट करना है हमें, अगर ग्रुप, पीरियड और ब्लॉक फाइंड आउट करना है, ठीक है, बहुत आसान है। क्या अगर कभी भी ब्लॉक फाइंड आउट करना हो, सिंपल उसकी इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लिखिए। नजर नहीं आ रहा है येलो कलर तो मैं इस तरह से लिख दूंगा, जस्ट गिव मी अ सेक। जी बेटा, ठीक है, क्या क्या फाइंड आउट करना है, ग्रुप, पीरियड एंड ब्लॉक। सबसे पहले अगर हम बात करेंगे ब्लॉक के बारे में, आप लिखेंगे इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन। क्या लिखेंगे? इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन। अगर इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन में लास्ट इलेक्ट्रॉन जिस भी सबशेल में जा रहा है वो वही ब्लॉक का एलिमेंट है। लास्ट इलेक्ट्रॉन जिस भी सबशेल में जा रहा है, लास्ट इलेक्ट्रॉन एंटर्स, अगर एस सबशेल में गया तो वो एस ब्लॉक का एलिमेंट है। अगर पी सबशेल में गया लास्ट इलेक्ट्रॉन, इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लिखेंगे तो वो पी ब्लॉक का एलिमेंट है। अगर लास्ट इलेक्ट्रॉन डी सबशेल में गया तो वो डी ब्लॉक का एलिमेंट है। और अगर एफ सबशेल में गया तो वो एफ ब्लॉक का एलिमेंट है। ठीक है, जैसे एक सिंपल सा क्वेश्चन करके देख लेते हैं, ये देखिए प्लीज।
नाइट्रोजन एटॉमिक नंबर कितना है? सेवन। अगर कोई कहे जी इसका ब्लॉक बताइए तो क्या करना है, इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लिखेंगे one s two, two s two, two p three, ठीक। क्या ये लास्ट इलेक्ट्रॉन है? Yes sir. क्या ये पी सबशेल में जा रहा है? Yes sir. तो इसका मतलब ये कौन से ब्लॉक का एलिमेंट हुआ? That is P block element. हमें क्या क्या फाइंड आउट करना है? Group B, period B, block B. क्या फाइंड आउट कर लिया हम लोगों ने? That is period. अब बात करेंगे, अब हम बात करेंगे किसके बारे में? सबसे पहले तो that is group के बारे में। अगर वो एस ब्लॉक का एलिमेंट है, अगर वो एस ब्लॉक का एलिमेंट है, ठीक है, तो ग्रुप कैसे फाइंड आउट करेंगे? जितने वैलेंस इलेक्ट्रॉन है, जितने वैलेंस इलेक्ट्रॉन है वही उसका ग्रुप है। आप इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लिखिए, लास्ट शेल में इलेक्ट्रॉन देखिए, जितने इलेक्ट्रॉन है वही ग्रुप है। जैसे एक एग्जांपल देखिए आप, मैग्नीशियम एटॉमिक नंबर 12, one s two, two s two, two p six, three s two. आप चाहें तो इसी इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन को, ये नोबल गैस की कॉन्फ़िगरेशन होती है, इसको ऐसे भी लिख सकते हैं, नियॉन टेन तक आ गया, one s two, two s two, two p six, उसके बाद थ्री एस टू। क्या लास्ट इलेक्ट्रॉन यही है? Yes sir. क्या ये एस सब शेल में जा रहा है? Yes sir. तो ये एस ब्लॉक का एलिमेंट है, ये बात तो पता चल गई, ठीक है सर। फिर बट हमें तो ग्रुप फाइंड आउट कर, ग्रुप फाइंड आउट करना था, तो ग्रुप कैसे फाइंड आउट करेंगे? For S block that is जितने वैलेंस इलेक्ट्रॉन होंगे। क्या आपको पता है ये शेल को रिप्रेजेंट करता है? This is first shell, second shell, second shell, that is third shell. सबसे बड़ी शेल कौन सी है? थर्ड शेल है। क्या थर्ड शेल में ये दो इलेक्ट्रॉन नजर आ रहे हैं आपको? Yes sir. जितने वैलेंस इलेक्ट्रॉन होंगे आउटर मोस्ट शेल में, जितने इलेक्ट्रॉन होंगे वही ग्रुप नंबर होगा। किसके लिए? एस ब्लॉक के लिए। तो इसका मतलब ये सेकंड ग्रुप से बिलोंग करता है, ठीक है जी। आपने किसके लिए फाइंड आउट करना सीख लिया? That is P block के लिए, सॉरी एस ब्लॉक के लिए। अब हम बात करेंगे for P block. P block के लिए ग्रुप कैसे फाइंड आउट करेंगे? जितने वैलेंस इलेक्ट्रॉन है, number of valence electron plus ten. एक और तरीका भी होता है, that is जितने आ, उसमें फिर आप ट्वेल्व ऐड कर लेते हैं अगर पी वाले सिर्फ इलेक्ट्रॉन रखेंगे, बट मैं वैलेंस इलेक्ट्रॉन प्लस टेन कराता हूं। एक ध्यान से सुनते हैं, समझते हैं। जैसे ये देखिए क्लोरीन, एटॉमिक नंबर कितना है? सेवनटीन। सबसे पहले तो बेटा हम चेक करेंगे इसकी इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन, क्योंकि ये पी ब्लॉक का है भी कि नहीं। One s two, two s two, two p six, three s two, three p five. देख रहे हैं ये लास्ट इलेक्ट्रॉन है, किस पे जा रहा है ये? पी सबशेल में जा रहा है। इसका मतलब ये पी ब्लॉक का एलिमेंट तो है पक्का, ये बात तो श्योर है, ठीक है। अब इसका ग्रुप कैसे फाइंड आउट करेंगे? ग्रुप ऑफ सीएल, जितने वैलेंस इलेक्ट्रॉन्स हैं उसमें 10 ऐड कर दीजिए। क्या आपको पता है वैलेंस इलेक्ट्रॉन क्या होते हैं? जो इलेक्ट्रॉन लास्ट वाली शेल में होते हैं। कौन है इसकी सबसे लास्ट वाली शेल, सबसे बड़ी शेल? सर ये तो फर्स्ट है, सेकंड है, सेकंड है, सर यही है थर्ड शेल, ठीक है। सबसे बड़ी शेल यहां पर कौन सी नजर आ रही है? थर्ड ही नजर आ रही है, ठीक है। थर्ड में यहां पर कितने हैं? 2 इलेक्ट्रॉन। यहां पर थर्ड में पी में कितने हैं? 5 इलेक्ट्रॉन। थर्ड की एस सबशेल में 2 इलेक्ट्रॉन, थर्ड की पी सबशेल में 5 इलेक्ट्रॉन। दोनों को ऐड करूंगा तो कितना आ जाएगा? 7 plus 10 comes out to be कितना? 17, ठीक है जी। तो ये हमने ग्रुप फाइंड आउट कर लिया किसका? पी ब्लॉक एलिमेंट्स का। अब हम बात करेंगे डी ब्लॉक एलिमेंट्स की। उसमें कैसे करेंगे? जितने एनएस इलेक्ट्रॉन्स होंगे plus N minus one D electrons होंगे। समझते हैं, समझते हैं। एन का मतलब है यहां पर outer most shell, outer most shell, सबसे बाहर वाली शेल, सबसे बाहर वाली शेल में एस सब शेल में जितने इलेक्ट्रॉन है प्लस, ठीक है, आउटर मोस्ट में से एक माइनस वन माइनस कर दीजिएगा। अगर ये फोर्थ शेल होगी तो ये थ्री डी के बारे में बात हो रही है, ये फिफ्थ शेल होगी तो ये फोर डी के बारे में बात हो रही है, ये सिक्स शेल होगी तो ये फाइव डी के बारे में बात हो रही है। तो आउटर मोस्ट शेल के एस में जितने इलेक्ट्रॉन्स हैं प्लस एक कम कर दीजिए, उसके डी में जितने इलेक्ट्रॉन हैं दोनों को ऐड कर दीजिए, आपको ग्रुप पता चल जाएगा किसका, डी ब्लॉक एलिमेंट्स का, ठीक है। नेक्स्ट पेज पे करते हैं, ये देखिए, आ, कोई भी रख लेते हैं, कॉपर रख लेते हैं, चलो 29, पहले आर्गन तक, आर्गन मतलब 18 तक तो ऐसे ही लिख लिया, ठीक है। फिर फोर एस वन और थ्री डी टेन, पता है ना कॉपर की एक्सेप्शनल इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन होती है, आना चाहिए था four s two three d nine, आएगा four s one three d ten, क्योंकि three d ten fully filled होता है, स्टेबल होता है, जो भी फुली फिल्ड होते हैं वो स्टेबल होते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो four s one three d ten, ठीक है। क्या लास्ट इलेक्ट्रॉन यही है? Yes sir. क्या ये डी सबशेल में जा रहा है? Yes sir. तो ये डी ब्लॉक का एलिमेंट है, ये तो पता चल गया, ठीक है सर। तो अब हमें क्या बताना है इसका group, copper outer most shell की एस सबशेल, क्या आउटर मोस्ट शेल सबसे बड़ी शेल, क्या फोर्थ, यही फोर ही नजर आ रही है? Yes sir. क्या इसके एस में 1 इलेक्ट्रॉन है? Yes sir.
और फोर में से वन माइनस कर दो, फोर माइनस वन कितना हो गया? थ्री, थ्री के डी में कितने हैं? That is ten, one plus ten कितना आ गया? दैट इज इलेवन, ठीक है। तो ये हुआ किसके लिए? डी ब्लॉक एलिमेंट्स के लिए, ठीक है। एक और कर लें इसका, कोई बात नहीं। Iron 26, argon four S two, three D six, ठीक है। फिर वही बात बेटा, क्या ये डी ब्लॉक का एलिमेंट है? Yes, last electron D subshell में जा रहा है, तो ये डी ब्लॉक का है। तो ग्रुप निकालना है हमें किसका? आयरन का फाइंड आउट करना है। कैसे? आउटर मोस्ट शेल कौन सी नजर आ रही है सबसे बड़ी? फोर्थ नजर आ रही है। उसमें कितने इलेक्ट्रॉन है? एस में फोर के एस में कितने इलेक्ट्रॉन है सर? टू है। प्लस फोर में से वन माइनस कर दीजिए, कितना आ गया? थ्री। थ्री के डी में कितने हैं? थ्री, डी में कितने? दैट इज सिक्स। तो two plus six comes out to be कितना? एट। तो आपने ग्रुप फाइंड आउट करना सीख लिया किसका? डी ब्लॉक एलिमेंट का भी दो एग्जांपल हमने कर लिए हैं, ठीक है। बात रह गई एफ ब्लॉक एलिमेंट्स की। पता है ना एफ ब्लॉक एलिमेंट्स लेंथेनॉइड्स और एक्टेनॉइड्स होते हैं, वो periodic table में सबसे नीचे पाए जाते हैं, जो दो सेपरेट रोज होती हैं वो वाले पाए जाते हैं, ठीक है। इनका ग्रुप नंबर हम हमेशा थ्री मान के चलते हैं। सर थ्री क्यों मान के चलते हैं? जैसे लेंथेनॉइड के बारे में आप बात कर लीजिए, ठीक है, वो 57 के बाद स्टार्ट होता है, 58 से लेके 71 तक। 57 वाला, ठीक है, जो लेंथेनम है दैट इज कौन से ग्रुप में है? थर्ड ग्रुप में है, ठीक है। तो इसी कारण हम उनका भी पीरियड, अ, ग्रुप नंबर क्या मान के चलते हैं, चाहे लेंथेनॉइड हो चाहे एक्टेनॉइड हो, ग्रुप नंबर क्या मान के चलते हैं उसका हम थर्ड। ब्लॉक सीख लिया, ग्रुप सीख लिया, अब लास्ट रह गया पीरियड कैसे फाइंड आउट करते हैं किसी भी एलिमेंट का, किसी भी एलिमेंट का पीरियड कैसे फाइंड आउट करते हैं। पीरियड का मतलब होता है आउटर मोस्ट शेल, चाहे वो एस ब्लॉक हो, पी ब्लॉक हो, डी ब्लॉक हो, एफ, एफ ब्लॉक हो, कोई भी हो, बस जो उसकी आउटर मोस्ट शेल है वही उसका पीरियड है। जैसे बताइए सर, कॉपर के बारे में बात कर रहे हैं, क्या सबसे बड़ी शेल कॉपर की हमने यही बताई थी यहां पर फोर्थ, इसका मतलब है ये कौन से पीरियड में पाया जाएगा, दैट इज फोर्थ पीरियड में पाया जाएगा। और कर लेते हैं पीछे एक, अ, क्लोरीन के बारे में बात कर लेते हैं। क्या क्लोरीन की आउटर मोस्ट शेल थर्ड ही थी, चाहे वो थ्री एस देख लो सब शेल या थ्री पी देख लो, बट क्लोरीन का कोई पीरियड पूछ ले तो जो इसकी आउटर मोस्ट शेल कौन से पीरियड में आएगा chlorine, that is in third, ठीक है, थर्ड पीरियड। तो ये तरीका है, चाहे एस ब्लॉक हो, पी ब्लॉक हो, डी ब्लॉक हो, एफ ब्लॉक हो, किसी का भी पीरियड निकालना है, बस करना क्या, आप उसका outer most shell find out कर लीजिए। चलिए आगे बढ़ते हैं।
हाँ, ये रहा जो क्वेश्चन आया है NEET 2017 में, ठीक है, सिर्फ दो साल ही पहले, तीन साल पहले। तो देखते हैं इसका आंसर क्या होगा। एक एलिमेंट है जिसका एटॉमिक नंबर 114 है, उसको रिसेंटली डिस्कवर किया गया, एग्री कर गए, कोई प्रॉब्लम नहीं है। Which it will belong to which of the following family group, किस ग्रुप में होगा और उसकी इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन क्या होगी। क्या इतना तो सबको पता है, देखो इस पे डिबेट नहीं करेंगे कि यहां पर जो सबसे लास्ट वाला आएगा उसका एटॉमिक नंबर 118 होगा, क्योंकि टोटल 118 एलिमेंट्स होते हैं। क्या 118 वाला, 118 वाला एटीन्थ ग्रुप में होगा? यस सर। तो 117 वाला उससे जस्ट एक पीछे वाला कहां पर होगा? सेवनटीन्थ में। 116 वाला उससे जस्ट पीछे वाला सिक्सटीन्थ ग्रुप, 115 वाला फिफ्टींथ ग्रुप, 114 वाला फोर्टीन्थ ग्रुप। तो यानी कि जिसका एटॉमिक नंबर 114 था वो फोर्टीन्थ ग्रुप में तो होगा होगा। चलो सर ये तो बात पक्का पता चल गई, ठीक है। और क्या फोर्टीन्थ ग्रुप कार्बन फैमिली होती है? देखो इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन फाइंड आउट करने की ही जरूरत नहीं पड़ी, क्यों? क्योंकि सिर्फ कार्बन फैमिली एक में ही दे रखा था, ठीक है। हाँ, अगर कोई इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन भी पूछ लेता, वैसे तो पूछी हुई है, हमारा एक ही आंसर से दोनों आंसर आ गए, बट बाय चांस अगर आप फिर भी जानना चाहते हैं तो बहुत सिंपल है। क्या कार्बन की इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन यही होती है, one S two, two S two, two P two. क्या कार्बन की आउटर मोस्ट शेल सेकंड है? यस सर। सेकंड के एस में भी टू है कार्बन के लिए, सेकंड के एस में भी टू है, पी में भी टू है। इसका मतलब कार्बन फैमिली की, इसका मतलब कार्बन फैमिली की जो इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन होगी वो ऐसी होगी, N S two N P two. Carbon के लिए एन की वैल्यू कितनी है? टू। कार्बन के नीचे कौन पाया जाता है? सिलिकॉन। सिलिकॉन की इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन देख लेना, बस फर्क एन का आएगा, three S two three P two हो जाएगा सिलिकॉन के लिए। जर्मेनियम उससे नीचे पाया जाता है, क्या हो जाएगा? Four S two four P two. उसके नीचे tin five S two five P two, उसके नीचे lead six S two six P two, उसके नीचे यही वाला वन हंड्रेड फोर्टीन वाला, ठीक है, जिसकी क्या होगी seven S two seven P two. तो ये रहा, उस हिसाब से भी आंसर हमारे पास आ गया, ठीक है। बट हमने तो पहले ही फाइंड आउट कर लिया था, पेपर मुश्किल नहीं आता है जी, पेपर को आप कितनी जल्दी कर पाते हैं वो मैटर करता है, ठीक है। पेपर नहीं मुश्किल आ रहा, हाँ आप करके जितनी जल्दी आएंगे वही डिटरमाइन करेगा, ठीक है। हाँ बेटा अगला क्वेश्चन देखें। हाँ क्या लिखा हुआ है, प्रेडिक्ट the, क्या फाइंड आउट करना है, एक तो पीरियड, ग्रुप नंबर, ब्लॉक, किस किस का, जिसका एटॉमिक नंबर एक तो एट है, इलेवन है, ट्वेंटी एट है, फिफ्टी फोर है। बेटा सबके लिख लेते हैं। इसका एटॉमिक नंबर एट है, इसका 11 है, इसका 28 है और इस वाले का क्या है 54। ठीक, सबसे पहले इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लिखेंगे। 8 का one S two, two S two, two P four हो गया। टू प्लस टू कितना हो गया फोर, फोर प्लस फोर कितना हो गया एट। ठीक है, तो बताओ बेटा ये कौन से ब्लॉक का एलिमेंट है? Sir last electron P subshell में जा रहा है, तो इसका मतलब ये पी ब्लॉक का एलिमेंट है। ठीक है बेटा, इसका ग्रुप नंबर बताओ। सर जो भी पी ब्लॉक के एलिमेंट होते थे ना, उनके आउटर मोस्ट शेल में जितने इलेक्ट्रॉन होते थे, आउटर मोस्ट शेल बोला है, सब शेल नहीं, आउटर मोस्ट शेल में जितने इलेक्ट्रॉन आते थे उसमें 10 ऐड कर देते थे। क्या ए के लिए आउटर मोस्ट शेल सेकंड ही है सबसे बड़ी? यस सर। उसके यहां पर कितने हैं? 2, यहां पर कितने हैं? 4, टू प्लस फोर कितना हो गया 6, उसमें 10 ऐड कर दो 16। ठीक है, अब ब्लॉक भी पूछा हुआ है, अच्छा ब्लॉक भी हो गया, ग्रुप भी हो गया, पीरियड भी पूछा हुआ है, तो पीरियड कैसे फाइंड आउट करेंगे? सर पीरियड होता था जो आउटर मोस्ट शेल होती थी। कौन है आउटर मोस्ट शेल इसकी? सेकंड, तो ये सेकंड पीरियड का लो जी। सिमिलरली अगर मैं इसके बारे में करूंगा, one S two, two S two, two P six, three S one. अरे सर पता चल गया कौन से ब्लॉक का है, एस ब्लॉक का है। सर ग्रुप बताओ, एस ब्लॉक में जितने आउटर मोस्ट शेल में इलेक्ट्रॉन होते थे वही ग्रुप होता था। इसकी आउटर मोस्ट शेल थर्ड है, उसमें 1 है। सर पीरियड बताओ, जो आउटर मोस्ट शेल होती थी वही पीरियड होता था, थर्ड पीरियड। पहले भी क्वेश्चन किए हैं आज और अभी फिर दोबारा करा रहे हैं। 28, पहले आर्गन लिख लेते हैं, four S two, three D eight. क्या थ्री डी एट के बारे में अगर हम बात करेंगे तो ये डी ब्लॉक का एलिमेंट है। यस सर, डी ब्लॉक के लिए ग्रुप कैसे फाइंड आउट करते थे? आउटरमोस्ट शेल के एस में जितने होते थे, आउटरमोस्ट शेल कौन सी है? फोर्थ, उसके एस में कितने हैं? 2। 4 में से एक 1 माइनस कर दो, that is 4 minus 1 कितना हो गया? 3। 3 के डी में कितने हैं? 8, तो 2 प्लस 8 कितना हो गया? 10। तो क्या आपको ग्रुप भी पता चल गया? यस सर। बात रह गई पीरियड। पीरियड होता था जो आउटरमोस्ट शेल है, जो सबसे बड़ी शेल है, जो सबसे बड़ी शेल है। क्या सी के लिए सबसे बड़ी शेल फोर्थ है? Yes sir, so that is fourth period होगा। क्या आप मुझे डी के लिए करके लेके आएंगे आप? ठीक है, तो ये रहा हमारा एबीसी, मैंने कर दिया। अरे एक आध आप भी तो खुद करेंगे ना, एग्जाम देने आपने जाना है जी, आपके टीचर ने नहीं जाना, फॉर श्योर आपको ये बात पता होनी चाहिए। ठीक है, elements A and B have the following, क्या लिखा हुआ है, इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन। ठीक है, which of the following will belong to the same group. Group तभी सेम होता है। अब ये कार्बन वाला एग्जांपल समझाया था, N S two N P two, ठीक है, कार्बन सिलिकॉन जर्मेनियम, उनकी आउटर मोस्ट इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन क्या होगी? सेम। जैसे कार्बन वाले ग्रुप में N S two N P two, तो सबकी two S two two P two या three S two three P two four S two, मतलब कि आउटर मोस्ट इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन क्या होगी? सेम। सेम ग्रुप बोला है, सेम वैलेंस शेल में इलेक्ट्रॉन होने चाहिए। जैसे ये देखो two S two Two S two two P two, three S two three P two, C में three S two three P three, neon अच्छा डी में three S two three P four और ई में फोर एस टू। क्या आपको साफ नजर आ रहा है कि अगर हम बात करें ए की और बी की, क्या ये सेम ग्रुप में होंगे? क्या ए और बी सेम ग्रुप में होंगे? समझ आ गया ना क्यों? क्योंकि दोनों की आउटर मोस्ट शेल में इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन सेम है। ए, ए में भी two S two two P two है, बी में भी two S two two P two है, ठीक है। ये सिक्स हो गया, वो फोर्टीन हो गया, ठीक है जी। हाँ, बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक इस चैप्टर का, ठीक है। शुरू करने से पहले थोड़ा सा वाटर ड्रिंक कर लें, सॉरी फॉर द इनकन्वीनियंस। <clears throat> हाँ, क्या effective nuclear charge and screening effect या शील्डिंग इफेक्ट। पहले शील्डिंग इफेक्ट समझेंगे, फिर उसके बाद इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज समझेंगे। तो सबसे पहले शील्डिंग इफेक्ट या स्क्रीनिंग इफेक्ट भी बोलते हैं। सर ये होता क्या है? इनर शेल के इलेक्ट्रॉन आउटर मोस्ट शेल के इलेक्ट्रॉन को रिपेल करते हैं। इनर शेल के इलेक्ट्रॉन जो सबसे लास्ट में है इलेक्ट्रॉन, यहां पर ये बेचारे रिपल्शन फील करेंगे। किनके द्वारा? किनके द्वारा वो रिपल्शन फील कराई जाएगी? ये जो ये अंदर वाली शेल वाले हैं, ये, ये इनको क्या करेंगे? रिपेल करेंगे। अगर ये इनको रिपेल ज्यादा करेंगे, इनर वाले आउटर वालों को रिपेल ज्यादा करेंगे, तो हम कहेंगे शील्डिंग इफेक्ट ज्यादा। और अगर हम कहेंगे इनर वाले आउटर वालों को कम रिपेल करेंगे, तो हम क्या कहेंगे कि शील्डिंग इफेक्ट क्या है? कम है, ठीक है। तो इनर वाले आउटर वाले को अगर ज्यादा रिपेल करेंगे शील्डिंग इफेक्ट ज्यादा, नहीं तो कम, ठीक है। सर कौन शील्डिंग इफेक्ट ज्यादा शो करता है? कौन से ब्लॉक के एलिमेंट? एस ब्लॉक के, पी ब्लॉक के। मैं फिर रिपीट कर रहा हूं तीसरी बार कम से कम, शील्डिंग इफेक्ट ये शो कर रहे हैं, ये अंदर वाले। तो कौन शील्डिंग इफेक्ट ज्यादा शो करता है? कौन शील्डिंग इफेक्ट ज्यादा शो करता है? दैट इज एस, फिर पी, फिर टी और फिर एफ, ठीक है। एस वालों का शील्डिंग इफेक्ट सबसे ज्यादा होगा। ये अगर अंदर वाली शेल वाले एस वाले होंगे तो वो रिपल्शन सबसे ज्यादा शो करेंगे, अगर पी वाले होंगे तो थोड़ी कम शो करेंगे, अगर ये डी वाले होंगे तो बहुत कम शो करेंगे, अगर ये एफ वाले होंगे तो ये बेचारे बाहर वालों को रिपेल करेंगे ही नहीं, ठीक है। चौथी बार रिपीट कर रहा हूं, ये जो मैं लिख रहा हूं ना, एस वालों को शील्डिंग इफेक्ट ज्यादा, पी का कम, डी का कम, ये किनके बारे में बात हो रही है? ये अंदर वालों के बारे में बात हो रही है, जो सबसे बाहर वाले हैं उससे जस्ट अंदर वाला, जिसे सेकंड लास्ट आप बोल सकते हो, ठीक है। तो शील्डिंग इफेक्ट क्या हो रहा है? इंक्रीज। शील्डिंग इफेक्ट कह लो, स्क्रीनिंग इफेक्ट कह लो।
increases. ठीक है जी, ठीक है, तो ये बात तो समझ आ गई। ठीक, शील्डिंग इफेक्ट होता क्या है, किसका ज्यादा होता है, अंदर वाले एस ब्लॉक वाले होंगे तो ज्यादा, पी का कम, डी का उससे कम, एफ का उससे कम। ठीक है, अब बात करेंगे इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज की। But effective nuclear charge find out करने से पहले हमें कैसे पता चलेगा, ये तो हमने थ्योरेटिकली बोल दिया एस वालों को ज्यादा, पी कम, डी कम, एफ उससे कम, ठीक है, बट पता कैसे चलेगा प्रैक्टिकली कि कैसे किसका ज्यादा होता है किसका नहीं। ठीक है, जितना ज्यादा शील्डिंग इफेक्ट होगा, higher the shielding effect, more is the screening constant, more is the screening constant. Screening constant को आप सिग्मा से भी लिख सकते हैं। किससे लिख सकते हैं आप? सिग्मा से भी लिख सकते हैं। ठीक है, अब फाइंड आउट कैसे करेंगे सर, फाइंड आउट कैसे करेंगे हम? अगर आपको एस ब्लॉक का एलिमेंट है या पी ब्लॉक का एलिमेंट है, अब ये मत पूछना सर एलिमेंट एस ब्लॉक का कैसे होगा या पी ब्लॉक का कैसे होगा, अभी अभी जस्ट लास्ट वाले में बताया था, लास्ट इलेक्ट्रॉन अगर एस सबशेल में जा रहा होगा तो एस ब्लॉक का एलिमेंट है, अगर पी सबशेल में जा रहा होगा तो पी ब्लॉक का एलिमेंट है। ठीक है, <clears throat> सुनिए जी, अगर एस ब्लॉक का एलिमेंट है और पी ब्लॉक का एलिमेंट है, हमें किसी इलेक्ट्रॉन पे, ये आउटरमोस्ट शेल है मान लेते हैं, इसमें फोर इलेक्ट्रॉन्स हैं, कितने? फोर, कितने भी हो सकते हैं, मैंने बस फोर माने हैं। उनमें से किसी एक इलेक्ट्रॉन पर, उनमें से किसी एक इलेक्ट्रॉन पर आपको शील्डिंग इफेक्ट या स्क्रीनिंग कांस्टेंट या शील्डिंग कांस्टेंट फाइंड आउट करना है। ठीक है, उस इलेक्ट्रॉन को बोलेंगे टेस्ट इलेक्ट्रॉन। क्या बोलेंगे? टेस्ट इलेक्ट्रॉन, जिसके ऊपर हम शील्डिंग इफेक्ट फाइंड आउट कर रहे हैं। तो कैसे फाइंड आउट करेंगे एस ब्लॉक या पी ब्लॉक के लिए? सिग्मा ऐसे कैलकुलेट करेंगे, 0.35 into number of electrons in last shell except test electron. जितने भी इलेक्ट्रॉन लास्ट शेल में हैं, मान लो फोर है, उनमें से एक तो क्या हो गया, टेस्ट इलेक्ट्रॉन हो गया, बाकी कितने बच गए? थ्री। तो 0.35 को थ्री से मल्टीप्लाई कर देना, 0.35 को थ्री से मल्टीप्लाई कर देना, ठीक है, plus 0.85 into number of electrons in second last shell जो भी सेकंड लास्ट, सेकंड लास्ट समझते हो ना, लास्ट में जितने भी इलेक्ट्रॉन थे, मान लो 4 थे, तो एक तो टेस्ट इलेक्ट्रॉन हो गया, 3 को मल्टीप्लाई किया 0.35 से, ठीक, उससे जो पिछले वाली शेल होगी, अरे उसमें भी तो कुछ इलेक्ट्रॉन्स होंगे, जितने भी हैं उन सबको मल्टीप्लाई किससे कर देना, 0.85 से। अब थर्ड लास्ट बच गई है ना, थर्ड लास्ट में इलेक्ट्रॉन होंगे, फोर्थ में होंगे, फिफ्थ में होंगे, सिक्स्थ में, जितने भी बाकी शेल्स में बच गए, ठीक है, plus 1 into number of electrons left, 1 into number of electrons left, जितने भी इलेक्ट्रॉन बच गए हैं, ठीक है, उसमें जितने भी इलेक्ट्रॉन बच गए उसको 1 से मल्टीप्लाई कर दीजिएगा, ठीक है, करके देखेंगे ज्यादा समझ आएगा। ये देखिए, मान लीजिए नाइट्रोजन 7, 1 S two, two S two, two P three, मुझे सिग्मा कैलकुलेट करना है नाइट्रोजन के लिए। कैसे कैलकुलेट करूंगा? क्या आउटर मोस्ट शेल इसकी सेकंड है? यस। क्या वो पी ब्लॉक का एलिमेंट है? Yes. Last electron P sub shell में जा रहा है। लास्ट शेल में, सब शेल नहीं बोल रहा हूं, लास्ट शेल में कितने इलेक्ट्रॉन है? सर 5 है। कैसे? ये रही लास्ट शेल, ये रही लास्ट शेल सेकंड, इसमें यहां पर कितने हैं? 2, यहां पर कितने हैं? 3, 2 प्लस 3 कितने हो गए? 5। 5 में से एक इलेक्ट्रॉन तो क्या हो गया? टेस्ट इलेक्ट्रॉन। 5 इलेक्ट्रॉन थे, उसमें से एक इलेक्ट्रॉन तो क्या हो गया? टेस्ट इलेक्ट्रॉन। कितने बच गए? 4। तो 0.35 मल्टीप्लाइड बाय 4, 0.35 मल्टीप्लाइड बाय 4 प्लस, प्लस कितने बच गए? सेकंड लास्ट में कितने हैं? 2, 2 इंटू 0.85, दैट इज 1.7 और 1.4, 1.7, 1.4 कितना आ जाएगा? 3.1। ये क्या होगा इसका सिग्मा, ठीक है। तो आप बड़े आराम से किसी का भी सिग्मा आप कैलकुलेट कर सकते हैं। इससे पीछे कोई शेल बची नहीं थी, अगर कोई इससे पीछे शेल होती उसमें नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स होते, जितने भी होते, जितने भी इलेक्ट्रॉन इससे पहले बचे होते, ठीक है, उन सबको मल्टीप्लाई कर देते किससे? 1 से, और उनको भी ऐड कर देते, जैसे इन दोनों को ऐड किया फिर तीनों को ऐड कर देते, ठीक है। अच्छा, अब हम बात करेंगे, अगर बात हो डी ब्लॉक और एफ ब्लॉक वाले के, ठीक, इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लिखनी तो वैसे ही है जैसे आप लिखते हैं one S two, two S two, two P six, मतलब कोई फर्क नहीं आएगा, ठीक है। इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन को रिप्रेजेंट ऐसे करेंगे, electronic configuration represented as, sir कैसे रिप्रेजेंटेड एज Electronic configuration is represented as, ठीक है, कैसे, एक ब्रैकेट में वन एस, फिर टू एस टू पी इकट्ठे, फिर थ्री एस थ्री पी। सर ये बिल्कुल वैसे ही तो लिख रहे हो जैसे इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लिखते हो, फर्क क्या? कोई भी फर्क नहीं है। पहले वन एस लिखते हैं, फिर टू एस, फिर टू पी, फिर थ्री एस थ्री पी, बस आप ब्रैकेट लगाते जा रहे हो। हाँ जी, यहां तक तो कोई फर्क नहीं है, बट याद रखिएगा जब भी थर्ड सेल शेल स्टार्ट कर दिए तो पहले थर्ड पूरा लिखूंगा, यानी कि थ्री डी आएगा, फिर यहां पर आएगा वो फोर एस फोर पी इकट्ठे, फिर फोर डी अलग, फोर एफ अलग, फिर वही फाइव एस फाइव पी इकट्ठे ब्रैकेट के अंदर, फाइव डी अलग, फाइव एफ अलग, फिर सिक्स एस, देख रहे हो एस और पी इकट्ठे हैं, फिर सिक्स डी, सिक्स में एफ होता ही नहीं, पता है आपको, फिर क्या आएगा सेवन एस और सेवन पी। सर क्या आप ये कह रहे हो कि थ्री डी पहले भरा जाएगा फोर एस से? नहीं नहीं, पहले फोर एस ही भरा जाता था as compare to three D, भरा अब भी वही जाएगा, four S three D, four S पहले और थ्री डी बाद में। हाँ, रिप्रेजेंट सिर्फ सिग्मा कैलकुलेट करने के लिए रिप्रेजेंट ऐसे कर देंगे। इसको याद पता कैसे करना है, अगर अकेला एस है तो एस को लिख दीजिए, एस पी अगर है तो उन दोनों को इकट्ठे, एस पी अगर है तो उन दोनों को इकट्ठे, डी एफ हमेशा अलग अलग ब्रैकेट में, डी एफ हमेशा अलग अलग ब्रैकेट में, ठीक है। यूज देखिए कैसे करेंगे इसको, देखिए यूज देखिए कैसे करेंगे इसको। मान लीजिए हम मुझे फाइंड आउट करना है आयरन के लिए twenty six, one S two, two S two, two P six, three S two, three P six. पहले फोर एस भरा जाता है फिर थ्री डी भरा जाता है, ऐसे लिखेंगे। बट जब भी सिग्मा कैलकुलेट करना है तो उसको रिप्रेजेंट कैसे करेंगे सिग्मा के लिए, क्या बताया था, एस इकट्ठा, अगर अकेला होगा तो टू एस टू पी इकट्ठे, थ्री एस थ्री पी, पहले थ्री डी और फिर फोर एस, बस रिप्रेजेंट अलग तरीके से करना है, ठीक है। अब देखो, अब देखो ध्यान से सुनना, ध्यान से सुनना लाइन को। सिग्मा जब डी एंड एफ के लिए कैलकुलेट करना है, डी एंड एफ के लिए कैलकुलेट करना है, तो क्या कैसे करेंगे, जहां पर भी डी है या एफ है, मैं डी के लिए बता रहा हूं तो मैं डी के बारे में बात करूंगा। यहां पर जितने भी इलेक्ट्रॉन्स हैं, ठीक है, डी में कितने इलेक्ट्रॉन्स हैं सर, सिक्स इलेक्ट्रॉन्स हैं, ठीक। उन सिक्स में से वन इलेक्ट्रॉन तो क्या हो जाएगा, टेस्ट इलेक्ट्रॉन, कितने बच गए, फाइव। फाइव को मल्टीप्लाई कर दो पॉइंट थ्री फाइव से, ठीक है सर, प्लस प्लस जितने भी इलेक्ट्रॉन अब इसके लेफ्ट हैंड साइड में है, फोर एस वाला तो आएगा ही नहीं क्योंकि वो राइट हैंड साइड में है, ठीक है। जितने भी इलेक्ट्रॉन इसके लेफ्ट हैंड साइड में है उसको वन से मल्टीप्लाई कर दो, लो वन इंटू ये आएंगे two plus two four, four plus six ten, ten plus two twelve, twelve plus six eighteen. लो जी ये आ गया इसका सिग्मा, ठीक है। पॉइंट थ्री फाइव को इससे करूंगा तो one point seven five, eighteen और वन पॉइंट सेवन फाइव कितना होता है, that is nineteen point seven five. मैं एक बार फिर रिपीट कर देता हूं, डी और एफ का फाइंड आउट करना है, जो भी डी के लिए फाइंड आउट करूंगा, अगर डी के लिए फाइंड, डी ब्लॉक का एलिमेंट है, एफ होता तो एफ के लिए फाइंड आउट करता। उसमें जितने भी इलेक्ट्रॉन्स हैं उनमें से एक इलेक्ट्रॉन तो क्या हो जाएगा टेस्ट इलेक्ट्रॉन, बाकी जितने भी बच गए उसको पॉइंट थ्री फाइव से मल्टीप्लाई कर दो। यहां पर फाइव बच गए थे, पॉइंट थ्री फाइव से मल्टीप्लाई कर दिया, प्लस जितने भी इलेक्ट्रॉन इसके लेफ्ट हैंड साइड में जितने भी हैं उसको वन से मल्टीप्लाई कर दो, बस ऐड कर दो, क्या आ जाएगा, सिग्मा आ जाएगा, ठीक है सर। अब इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज, सर ये इसको रिप्रेजेंट करते हैं बेटा जेड स्टार से। सर ये होता क्या है, ठीक है, इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज होता क्या है, न्यूक्लियस ये रहा, आउटर मोस्ट शेल का इलेक्ट्रॉन ये रहा, ये रहा न्यूक्लियस और ये रहा आउटर मोस्ट शेल का इलेक्ट्रॉन। अगर इन दोनों के बीच में फोर्स ऑफ अट्रैक्शन ज्यादा है तो हम क्या कहेंगे कि इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज ज्यादा है। अगर न्यूक्लियस की आउटर मोस्ट शेल, न्यूक्लियस में पता है ना प्रोटॉन होते हैं, प्रोटॉन इलेक्ट्रॉन को अट्रैक्ट करते हैं, न्यूक्लियस आउटर मोस्ट शेल के इलेक्ट्रॉन को ज्यादा अट्रैक्ट कर रहा है तो इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज ज्यादा है, न्यूक्लियस आउटर मोस्ट शेल के इलेक्ट्रॉन को कम अट्रैक्ट कर रहा है तो इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज कम है। डेफिनेशन समझ आ गई, ठीक है सर। सर इसका फॉर्मूला, इसको लिखा कैसे जाएगा, ये जेड स्टार से रिप्रेजेंट कैसे लिखा जाएगा, that is Z minus sigma. अभी सिग्मा क्या है, देखो ये अभी अभी फाइंड आउट करना सिखाया था, शील्डिंग कांस्टेंट या स्क्रीनिंग कांस्टेंट। सर ये जेड क्या है, दैट इज एटॉमिक नंबर। अगर आप कहते हैं तो सिर्फ एक किसी का मैं आ, चलो नाइट्रोजन का ही कर देता हूं। नाइट्रोजन का जेड एटॉमिक नंबर कितना है, सेवन। सिग्मा अभी अभी हम लोगों ने कैलकुलेट किया था इसका, यहीं से देख लेते हैं ताकि टाइम बच जाएगा हमारा। थ्री पॉइंट वन आया था, सिग्मा आया थ्री पॉइंट वन। तो Z star effective nuclear charge nitrogen के लिए किसके बराबर आ जाएगा, Z minus sigma comes out to be three point nine. खत्म जी, आप किसी का भी जेड स्टार फाइंड आउट कर सकते हैं, ठीक है। इस चैप्टर की सबसे इंपॉर्टेंट चार प्रॉपर्टीज हैं जिनमें से मैक्सिमम क्वेश्चन आए हुए हैं, ठीक है, वही टॉपिक हम लोग स्टार्ट कर रहे हैं, ठीक है, that is atomic radii. Sir atomic radii क्या होता है भाई, एटम का रेडियस, ठीक है, बट एटम कई अलग अलग फॉर्म्स में पाए जाते हैं। एटम को हम स्फीयर की शेप में मानेंगे। जैसे सबसे पहला, सबसे पहला कौन सा है, कोवलेंट रेडियस। जैसे बात कर लेते हैं ऑब्वियसली उन्हीं के लिए एप्लीकेबल होगा जब एक एटम दूसरे एटम से जुड़ा होगा with the help of a covalent bond. Sir किन के बारे में बात कर रहे हो? हम बात कर रहे हैं H2, ठीक, या HCl, ठीक है। देख रहे हैं हाइड्रोजन और क्लोरीन आपस में कैसे जुड़े हुए हैं with the help of a covalent bond, या हाइड्रोजन और हाइड्रोजन कैसे जुड़े हुए हैं आपस में with the help of a covalent bond. तो ये रहा, ये रहा बेटा एक हाइड्रोजन, ये रहा दूसरा hydrogen, this is one, this is two, ठीक है। और इन दोनों के बीच में जो भी डिस्टेंस आएगा, जो भी दो न्यूक्लियस के बीच का डिस्टेंस आएगा, ठीक है, उसका आधा, ये हाफ, ठीक है। जब दो एटम ने आपस में कोवलेंट बॉन्ड बना रखी है, यस, ठीक है, उन दो न्यूक्लियस के बीच का कोई ना कोई डिस्टेंस तो आएगा, उसका आधा, हाफ क्या कहलाएगा? That is covalent radius. क्या कहलाएगा? Covalent radius. खत्म। दो न्यूक्लियस के बीच का, जब दो एटम ने कोवलेंट बॉन्ड बना रखी है, दोनों न्यूक्लियस के बीच का कोई डिस्टेंस आएगा, यस, उसका आधा क्या कहलाएगा? That is covalent radius. ये जो सर्कल सर्कल नजर आ रहे हैं, क्या है ये? ऑर्बिटल है, तो पता ही होगा कि एक ऑर्बिटल है, ये दूसरा ऑर्बिटल है, इन्होंने आपस में क्या किया हुआ है? ओवरलैप, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, जस्ट ए सेक, आगे बढ़ते हैं जी, ठीक है। क्या है नेक्स्ट? है वॉन्डर वॉल्स रेडियस। सर ये वॉन्डर वॉल्स रेडियस क्या होता है? ठीक है, ये दो तरह के एटम्स के लिए होता है। पहले तो जो किसी के साथ बॉन्ड बनाते ही नहीं, यानी कि आप बात कर रहे हो sir generally helium, neon, argon, ETC noble gases के बारे में। ये रहा न्यूक्लियस और ये रहा आउटरमोस्ट शेल का इलेक्ट्रॉन, ये रहा न्यूक्लियस और ये रहा आउटरमोस्ट शेल का इलेक्ट्रॉन, इन दोनों के बीच का कोई ना कोई डिस्टेंस होगा, यस सर, उसे क्या बोलेंगे हम? वॉन्डर वॉल्स रेडियस, ठीक है। क्या जो कोवलेंट बॉन्ड्स बनाते हैं, जो एटम्स कोवलेंट बॉन्ड बनाते हैं, क्या उनका भी कोई वॉन्डर वॉल रेडियस होता है क्या? हाँ जी होता है। जैसे ये देखिए H2, ये एक H2 है बेटा, एक हाइड्रोजन का मॉलिक्यूल, ये कोई दूसरा हाइड्रोजन का मॉलिक्यूल, ठीक। गैस होती है, मूव करते जाएँगे, ये भी मूव कर रहे हैं कॉन्टिन्यूअसली, ये भी कॉन्टिन्यूअसली मूव कर रहे हैं, ठीक है। दो ऐसे न्यूक्लियस, दो ऐसे न्यूक्लियस जिन्होंने आपस में बॉन्ड नहीं बना रखी, इस वाले न्यूक्लियस ने इसके साथ बॉन्ड बना रखी है, इस वाले न्यूक्लियस ऑफ हाइड्रोजन एटम ने इस न्यूक्लियस के साथ बॉन्ड बना रखी है। दो ऐसे न्यूक्लियस जिन्होंने आपस में बॉन्ड नहीं बना रखी, जैसे सर इसने और इसने आपस में बॉन्ड नहीं बना रखी, क्या इन दोनों के बीच का कोई डिस्टेंस होगा? यस, ठीक है। जितना भी वो डिस्टेंस होगा उसका आधा, जितना भी ये डिस्टेंस होगा उसका आधा, हाफ क्या कहलाएगा? Van der Waals radius of hydrogen, van der Waals radius of hydrogen, ठीक है।
इसका मतलब हाइड्रोजन के दो रेडियस फाइंड आउट कर सकते हो, एक कोवलेंट भी और एक वॉन्डरवॉल भी। सर कौन सा बड़ा होगा कौन सा छोटा होगा, वो पेपर में क्वेश्चन बहुत बार आया हुआ है, ठीक है, पर थोड़ा सा बात करते हैं अगले पेज के बाद। थर्ड टाइप का रेडियस ये बहुत आसान है जी, दैट इज क्रिस्टल रेडियस, या जिसे आप मेटालिक रेडियस भी बोलते हैं, ठीक है। ऑब्वियसली किसके लिए एप्लीकेबल होगा सर? मेटल्स के लिए एप्लीकेबल होगा ये, सोडियम के लिए, कैल्शियम, इस तरह के, ठीक है। जब भी किसी मेटल के अंदर दो मेटल आयंस ने आपस में मेटालिक बॉन्ड बना रखी होगी with the help of a electron, with the help of a electron, जो मेटालिक बॉन्ड बना रखी होगी, ठीक है, उन दोनों के न्यूक्लियस का बीच का कोई डिस्टेंस होगा? यस सर, ऑब्वियसली एक मेटल आयन है, दूसरा मेटल आयन है, दोनों के बीच में मेटालिक बॉन्ड अगर बन रखी है तो उन दोनों के न्यूक्लियस के बीच का कोई ना कोई डिस्टेंस तो होगा ही होगा, दैट इज फॉर श्योर, ठीक है। उन दोनों जो डिस्टेंस आएगा उसका आधा, दोनों न्यूक्लियस के बीच का जो डिस्टेंस आएगा उसका आधा, उसे क्या बोलेंगे हम? क्रिस्टलाइन रेडियस, या क्या बोलेंगे हम लोग? मेटालिक रेडियस, ठीक है। तीन तरह के रेडियस पढ़ लिया आप लोगों ने, कोवलेंट, वॉन्डरवॉल, मेटालिक, ठीक है। पेपर में क्वेश्चन ये आया है बहुत बार कि इन तीनों का वेरिएशन बताइए, कौन बड़ा होता है कौन छोटा होता है इनमें से, ठीक है। तो उसके लिए हमने एक छोटा सा निमोनिक बना रखा है, दैट इज वी एम सी, ठीक है, दैट इज विद्या मंदिर क्लासेस, ठीक है, या विवेकानंद महिला कॉलेज, कोई भी कुछ भी आप बोलना चाहो वो आपके ऊपर डिपेंड करता है, ठीक है। V stands for van der Waals radius, M stands for metallic radius and C stands for covalent radius. सबसे बड़ा होगा वॉन्डरवॉल रेडियस, फिर मेटालिक रेडियस और फिर कोवलेंट रेडियस। वॉन्डरवॉल सबसे बड़ा क्या होता है? क्योंकि कोई भी ओवरलैपिंग, ओवरलैपिंग ऑर्बिटल्स की नहीं होती। कोवलेंट छोटा क्यों होता है? क्योंकि उनमें कुछ ना कुछ ओवरलैपिंग ऑर्बिटल्स की हो जाती है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। फोर्थ रेडियस क्या है? दैट इज आयनिक रेडियस, जैसे आयंस का रेडियस। सर आयंस, आयंस तो दो टाइप की होती हैं, एक होता है कैटायन और एक होता है एनायन। तो पहले बात करते हैं कैटायन के बारे में, फिर बात करेंगे एनायन के बारे में और थोड़ा सा कंपैरिजन भी इनमें। जैसे कैटायन कोई भी कैटायन वही बनाता है जो इलेक्ट्रॉन क्या कर देता है, लूज कर देता है, ठीक है। तो कंपैरिजन कर लेते हैं। मान लो सोडियम का, सोडियम ने अगर एक इलेक्ट्रॉन लूज कर दिया, अब बताइए किसका रेडियस ज्यादा होगा? ये पेरेंट एटम, पेरेंट एटम मतलब जिससे वो बना है, और ये रहा वो कैटायन। ये पेरेंट एटम है, वो कैटायन है, इन दोनों में से रेडियस किसका ज्यादा होगा, ठीक है। जैसे सोडियम का एटॉमिक नंबर कितना होता है सबको पता है, दैट इज 11। तो इसका मतलब, मतलब इसके अंदर 11 प्रोटॉन होंगे बेटा, इलेवन ही इलेक्ट्रॉन होंगे। ठीक है सर, जितने प्रोटॉन होते हैं एटम के अंदर उतने इलेक्ट्रॉन होते हैं, एग्री, कोई प्रॉब्लम नहीं। यहां पर बात करते हैं, सोडियम आयन ने क्या किया, एक इलेक्ट्रॉन लूज कर दिया, एक इलेक्ट्रॉन लूज कर दिया। अब इसके पास प्रोटॉन कितने? इलेवन, इलेक्ट्रॉन कितने? एक लूज कर दिया तो कितने? That is ten. कितने? टेन। बताओ कौन ज्यादा अट्रैक्ट कर रहा होगा, कौन से प्रोटॉन इलेक्ट्रॉन को ज्यादा अट्रैक्ट कर रहे होंगे? यहां पर इलेवन प्रोटॉन्स को इलेवन इलेक्ट्रॉन्स को अट्रैक्ट करना पड़ रहा है, ठीक है, हर एक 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 जाने को अट्रैक्ट कर रहा है, ठीक है। यहां पर इलेवन प्रोटॉन टेन इलेक्ट्रॉन्स को अट्रैक्ट कर रहे हैं, तो ऑब्वियसली यहां पर प्रोटॉन इलेक्ट्रॉन को ज्यादा अट्रैक्ट कर पाएंगे। क्यों? क्योंकि यहां पर वन रेशो वन है, और यहां पर अगर प्रोटॉन और इलेक्ट्रॉन की रेशो देखोगे तो वन से वो क्या आ रही है, ज्यादा। ऊपर प्रोटॉन रखे हैं, नीचे इलेक्ट्रॉन रखे हैं, ठीक है। तो ऑब्वियसली एक प्रोटॉन एक से ज्यादा इलेक्ट्रॉन को अट्रैक्ट कर रहा है, ठीक है। तो अट्रैक्शन क्या होगी, ज्यादा, एक से कम बोलना था, अट्रैक्शन क्या होगी, ज्यादा, अट्रैक्शन ज्यादा। अगर प्रोटॉन इलेक्ट्रॉन को ज्यादा अट्रैक्ट करेंगे तो हम क्या बोलेंगे इसका, प्रोटॉन इलेक्ट्रॉन को ज्यादा अट्रैक्ट करेंगे तो हम क्या बोलेंगे इसका, क्या ज्यादा है, क्या ज्यादा है, more Z star. Sir Z star क्या था, इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज। तो जितना ज्यादा प्रोटॉन इलेक्ट्रॉन को ज्यादा अट्रैक्ट करेंगे तो न्यूक्लियस के इलेक्ट्रॉन क्या आते जाएंगे, पास आते जाएंगे, पास आते जाएंगे, तो साइज क्या होता जाएगा, डिक्रीज। साइज क्या होता जाएगा, डिक्रीज, ठीक है। पर बात करें अगर एनायन के बारे में, अगर हम बात करेंगे एनायन के बारे में, ये रहा एनायन, दिस इज एनायन, और ये रहा उसका पेरेंट एटम जिससे वो बना, जिससे वो बना, ठीक है। वो क्या, यहां पर प्रोटॉन्स 17, इलेक्ट्रॉन्स 18, यहां पर प्रोटॉन्स 17, इलेक्ट्रॉन्स 17। क्या आपको पता है यहां पर प्रोटॉन्स इलेक्ट्रॉन को कम अट्रैक्ट कर पाएंगे? क्यों? क्योंकि बेचारे वन इलेक्ट्रॉन, यहां पर तो वन प्रोटॉन वन इलेक्ट्रॉन को अट्रैक्ट कर रहा है, ठीक है, वन रेशियो वन है। यहां पर रेशियो प्रोटॉन इलेक्ट्रॉन की रेशियो क्या है, वन से कम है, वन से कम है, यानी कि ये एक इलेक्ट्रॉन को भी अट्रैक्ट नहीं कर पाएंगे। यहां पर एक को कर पा रहे हैं, यहां पर एक को भी नहीं कर पा रहे हैं, तो यहां पर अट्रैक्शन क्या होगी, कम, अट्रैक्शन कम, तो क्या बोलेंगे, Z star effective nuclear charge कम होगा। अगर प्रोटॉन इलेक्ट्रॉन को अट्रैक्ट नहीं कर पाएंगे तो साइज क्या होगा, ज्यादा, साइज क्या होगा, ज्यादा। तो यानी कि एनायन का साइज अपने पेरेंट एटम से हमेशा बड़ा होता है, ठीक है। और कैटायन का साइज जो अभी पिछले पेज पे पढ़ा था वो अपने पेरेंट एटम से हमेशा क्या होता है, छोटा होता है, ठीक है। एक और टर्म पढ़नी है बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट, जिसके ऊपर बहुत सारे क्वेश्चन आए हुए हैं, ठीक है।
that is isoelectronic ions, isoelectronic ions, ठीक है। आइसो इलेक्ट्रॉनिक आयन का मतलब क्या होता है, जिनके पास आइसो का मतलब होता है सेम, इलेक्ट्रॉनिक का मतलब इलेक्ट्रॉन, जिनके पास सेम नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स होंगे। सर एग्जांपल दीजिए, जैसे ये देखिए Mg two positive, Al three positive, यहां पर प्रोटॉन लिख रहा हूं, यहां पर इलेक्ट्रॉन लिख रहा हूं। प्रोटॉन पता है ना, एटॉमिक नंबर के बारे में बात कर रहा हूं, ठीक है। प्रोटॉन मैग्नीशियम का ट्वेल्व होते हैं एटॉमिक नंबर, एल्यूमिनियम का थर्टीन होता है। मैग्नीशियम के पास इलेक्ट्रॉन भी ट्वेल्व ही होने चाहिए थे, बट ये मैग्नीशियम नहीं है, ये मैग्नीशियम टू पॉजिटिव है। टू पॉजिटिव कहने का मतलब है कि इसने टू इलेक्ट्रॉन लूज किए हुए हैं। जितना पॉजिटिव चार्ज होता है उतने वो इलेक्ट्रॉन लूज कर देता है, तो इसका मतलब इसने टू इलेक्ट्रॉन लूज किए हुए हैं। थे ट्वेल्व, टू लूज कर दिए टेन, थे थर्टीन, थ्री लूज कर दिए टेन, ठीक है। अब देखो, अब देखो दोनों आइसो इलेक्ट्रॉनिक आयंस हैं, यस, इसके पास भी नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन टेन, इसके पास भी नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन टेन। एक और देख लें, that is F negative, atomic number nine होता है एफ का, तो प्रोटॉन नाइन, इलेक्ट्रॉन भी नाइन होने चाहिए, बट नेगेटिव चार्ज लिखा हुआ है। नेगेटिव का मतलब इसने इलेक्ट्रॉन गेन किए होंगे। कितने गेन किए होंगे? जितना इसके ऊपर चार्ज है। कितना चार्ज है? माइनस वन, एक इलेक्ट्रॉन गेन किया होगा टेन। क्या तीनों ही आइसो इलेक्ट्रॉनिक आयंस हैं? यस, आइसो इलेक्ट्रॉनिक आयंस में जितने ज्यादा जिसके पास प्रोटॉन होते हैं, जितने ज्यादा जिसके पास प्रोटॉन होते हैं, प्रोटॉन मतलब एटॉमिक नंबर, आइसो इलेक्ट्रॉनिक आयंस में जितने ज्यादा आइसो इलेक्ट्रॉनिक आयन में more the number of protons, जिसको आप ऐसे भी लिख सकते हो कि higher atomic number lesser is the size, lesser is the size. मैं बताता हूं कारण क्या है। सबसे पहले तो ये चेक करना पड़ेगा कि आइसो इलेक्ट्रॉनिक आयंस है कि नहीं। हाँ सर आइसो इलेक्ट्रॉनिक है। दूसरी बात, अगर वो आइसो इलेक्ट्रॉनिक है, ठीक है, तो जितने ज्यादा एटॉमिक नंबर होगा साइज उतना कम होगा। कारण वो देखिए इधर, क्या यहां पर थर्टीन प्रोटॉन्स को टेन इलेक्ट्रॉन अट्रैक्ट करने हैं, रेशो क्या आ रही है वन पॉइंट थ्री आ रही है, थर्टीन डिवाइडेड बाय टेन, ठीक है, यानी कि वन पॉइंट थ्री प्रोटॉन एक एक इलेक्ट्रॉन को अट्रैक्ट कर रहे हैं। यहां पर रेशो वन पॉइंट टू, यहां पर रेशो पॉइंट नाइन, यहां पर अट्रैक्शन क्या होगी सबसे ज्यादा, जेड स्टार सबसे ज्यादा, यहां पर जेड स्टार उससे कम, और यहां पर जेड स्टार सबसे कम। जितना ज्यादा effective nuclear charge proton electron को उतना ज्यादा अट्रैक्ट करेंगे, साइज क्या हो जाएगा उतना ही कम। अब इसके ऊपर क्वेश्चंस करके देखते हैं बेटा।
हाँ, क्वेश्चन करने से पहले फैक्टर्स अफेक्टिंग एटॉमिक रेडियाई, मैंने बोला था जो चार प्रॉपर्टीज हैं हमारी मेन, जिनके ऊपर मैक्सिमम क्वेश्चन आते हैं, atomic radii, ionization enthalpy, electronegativity and electron gain enthalpy. उसको हम एक ही सिंगल लाइन में फिनिश कर लेंगे। उस लाइन के अंदर चार वर्ड्स हैं, चार, ठीक है। वो हमने एक साइंटिस्ट है मेंडलीव, उसके नाम से याद किए हुए हैं। मेंडलीव ने कहीं ना कहीं पर ये बोला था आ, कि उसकी बॉडी का आ, जो उसकी आइस है, ठीक है, वो किसी एनिमल को रिजेंबल करती हैं, ठीक है। तो हमने उसी के दिमाग से, उसी की उस लाइन से याद कर रखा है। तो पहला वर्ड जो आपको याद करना है एटॉमिक रेडियस के लिए, सारे क्वेश्चन इसी वर्ड से होंगे, वो क्या है? एम आई एन ई। ये बोल कौन रहा है? ये बोल रहा है मेंडलीव, ठीक है। और क्या बोल रहा है वो? माइन। माइन मतलब मेरी, ठीक है। M, M stands for multiplicity of bonds. मतलब समझाता हूं, एक धागा ले लीजिए, ठीक है, उसको दोनों कॉर्नर से पकड़ लीजिए। क्या वो एल्केन जैसी एक सिंगल बॉन्ड को रिप्रेजेंट कर रहा है? Yes sir. आप उसमें एक फोल्ड मार दीजिए, यानी कि इस एंड को पकड़ के इसके पास ले आइए, क्या वो डबल बॉन्ड हो गई? यानी कि जो दोनों एंड पे कार्बन कार्बन के एटम थे, एल्केन अगर था तो अगर उसको फोल्ड मारने पर जैसे ही वो बॉन्ड डबल हो गई थी, क्या वो दोनों कार्बन कार्बन के एटम पास आ गए हैं, ठीक है। क्या रेडियस कम हो गया? पहले दूर दूर थे तो रेडियस क्या था? ज्यादा, अब पास पास आ गए हैं तो रेडियस क्या हो गया? कम। इसका मतलब पहले बॉन्ड सिंगल थी, मल्टीपल नहीं थी, ठीक है, तो दूर दूर थे, रेडियस ज्यादा था। अब बॉन्ड मल्टीपल हो गई है, डबल हो गई है, तो क्या आ गए हैं? पास आ गए हैं, रेडियस कम हो गया, मल्टीप्लिसिटी बढ़ गई है। सिंगल से डबल जाना मतलब मल्टीप्लिसिटी बढ़ जाना, डबल से ट्रिपल जाना, अगर एक और फोल्ड मार दें, ठीक है, तो यानी कि वो एल्काइन जैसा रिप्रेजेंट करने लगेगा। हालांकि एल्काइन में ट्रिपल बॉन्ड होती है, तो समझाने के लिए सिर्फ हम बात कर रहे हैं। मैं रिपीट कर रहा हूं, मल्टीप्लिसिटी का मतलब क्या है? Number of bonds between atoms. Multiplicity और रेडियस एक दूसरे के इनवर्सली प्रोपोर्शनल होते हैं, यानी कि जैसे जैसे मल्टीप्लिसिटी बढ़ती जाएगी रेडियस कम होता जाएगा। जैसे ये देखिए, ये देखिए सी सिंगल बॉन्ड सी, क्या ये एल्केन्स के बारे में बात हो रही है, ठीक है, ये बड़ी होगी as compare to C double bond C, ठीक है। वही जो थ्रेड था उसको फोल्ड कर देंगे तो एटम्स जो है वो पास पास आ जाएंगे, पास पास आ जाएंगे तो एस साइज क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा। Is greater than C triple bond C, क्या ये बताइए, इधर से इधर जाते हुए, लेफ्ट टू राइट जाते हुए मल्टीप्लिसिटी बढ़ती जा रही है? हाँ सर मल्टीप्लिसिटी बढ़ती जा रही है, यहाँ पर सिंगल है, मल्टीपल बॉन्ड है ही नहीं, ये डबल है, बॉन्ड मल्टीपल है, ट्रिपल और ज्यादा मल्टीपल है, ठीक है। तो इधर से इधर लेफ्ट टू राइट जाते हुए मल्टीप्लिसिटी बढ़ती जा रही है और रेडियस क्या होता जा रहा है, कम, क्योंकि एटम क्या आते जा रहे हैं, पास पास आते जा रहे हैं, ठीक है। तो इधर से इधर जाते हुए रेडियस क्या होता जाएगा, डिक्रीज, क्योंकि मल्टीप्लिसिटी क्या होती जाएगी, इंक्रीज। तो कभी भी अगर कार्बन और कार्बन का एटॉमिक रेडियस के ऊपर क्वेश्चन आ जाए तो आंसर किससे आएगा, एम से। नाउ आई, सर ये आई का क्या मतलब है? आई का मतलब है percentage of ionic character. Bond जितनी ज्यादा आयनिक होगी, सर पहली बात तो आयनिक का मतलब क्या, what do you mean by ionic? Ionic का मतलब है बॉन्ड्स के ऊपर जो भी बॉन्ड बनी हुई है, लाइक ये NaCl की स्ट्रक्चर है, ठीक है, इस पे ये क्लोराइड आयन है, ये सोडियम आयन है, Cl पे माइनस वन होता है, Na पे प्लस वन होता है। तो जितना ये पॉजिटिव या नेगेटिव चार्ज ज्यादा होगा बॉन्ड उतनी ज्यादा आयनिक होगी, जितना ये पॉजिटिव और नेगेटिव चार्ज ज्यादा होगा बॉन्ड उतनी ज्यादा आयनिक होगी। कोई भी बॉन्ड अगर ज्यादा आयनिक होगी, यानी कि इस पे पॉजिटिव चार्ज ज्यादा कैटायन पे, इस पे नेगेटिव चार्ज ज्यादा है, तो ये पास पास ज्यादा आएंगे, और अगर ये पास पास ज्यादा आएंगे तो रेडियस क्या हो जाएगा, रेडियस क्या हो जाएगा सर, कम हो जाएगा। तो यानी कि आयनिक कैरेक्टर और रेडियस भी एक दूसरे के क्या होते हैं, इनवर्सली प्रोपोर्शनल। दो एटम्स के बीच में पॉजिटिव और नेगेटिव चार्ज ज्यादा है, पास पास आयनिक कैरेक्टर ज्यादा हो जाएगा, तो इसका मतलब आ, वो पास पास आ जाएंगे, इसका मतलब रेडियस क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा। हमें परसेंटेज ऑफ आयनिक कैरेक्टर आज पढ़ना भी है कि निकालते कैसे हैं, ठीक है, उसके लिए पढ़ना भी है, बट क्लास के लास्ट में, ठीक है। N, N stands for number of shells. अगर कोई एटम है वो सिर्फ, उसमें सिर्फ दो शेल्स हैं, तो न्यूक्लियस से आउटरमोस्ट शेल का डिस्टेंस क्या होगा, कम। कोई एटम है जिसके अंदर फाइव शेल्स हैं, तो न्यूक्लियस से आउटरमोस्ट शेल के इलेक्ट्रॉन का डिस्टेंस क्या होगा, ज्यादा, यानी कि डिस्टेंस बढ़ता जा रहा है, न्यूक्लियस से इलेक्ट्रॉन दूर होता जा रहा है, तो रेडियस भी क्या होता जाएगा, बढ़ता जाएगा। शेल ज्यादा, रेडियस ज्यादा, तो दोनों एक दूसरे के क्या है, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल, ठीक। साइज बढ़ता जाएगा, शेल बढ़ती जाएंगी, ठीक है। E, E stands for effective nuclear charge, जिसको Z star भी बोलते हैं हम लोग, ठीक। क्या था इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज, क्या था, न्यूक्लियस से आउटरमोस्ट शेल के इलेक्ट्रॉन की अट्रैक्शन, जितनी ज्यादा अट्रैक्ट करेगा न्यूक्लियस से आउटरमोस्ट शेल के इलेक्ट्रॉन को, जितना ज्यादा अट्रैक्ट करेगा तो ये पास पास आ जाएंगे, पास पास आ जाएंगे तो साइज क्या हो जाएगा, कम। इसका मतलब इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज ज्यादा तो न्यूक्लियस की इलेक्ट्रॉन पर अट्रैक्शन ज्यादा, तो साइज क्या हो जाएगा, कम। दोनों एक दूसरे के क्या हैं, रेडियस के इनवर्सली प्रोपोर्शनल। कोई भी क्वेश्चन आएगा एटॉमिक रेडियस का आंसर इन्हीं में से कोई होगा, एम आई एन ई। अभी वो आइसोइलेक्ट्रॉनिक आयंस पढ़े थे ना, उसका आंसर भी इसी से आया। देखो जरा कैसे, ये देखो जो क्वेश्चंस आए हैं, ठीक है, उनको करते हैं जी। सबसे पहले तो स्पीशीज आर्गन है, के पॉजिटिव है, कैल्शियम टू पॉजिटिव है, contain the same number of electrons, यानी कि ये आइसो इलेक्ट्रॉनिक आयंस है, ठीक है। इनका ऑर्डर ऑफ एटॉमिक रेडियस बताओ, क्या आपको पता है? Calcium two positive atomic number calcium का ट्वेंटी होता है, के पॉजिटिव एटॉमिक नंबर नाइनटीन होता है, और क्या था आर्गन एटॉमिक नंबर एटीन होता है। आइसो इलेक्ट्रॉनिक आयंस में, ठीक है, जिसका एटॉमिक नंबर जितना ज्यादा, ठीक है, उसका इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज भी उतना ही ज्यादा। अभी एल्यूमिनियम वाले केस में समझाया था, ये देखो एल्यूमिनियम वाला केस कहाँ गया, एल्यूमिनियम वाला case, just give me a sec ताकि हमें समझा दें कि ये देखिए यही बोला था, अगर आइसो इलेक्ट्रॉनिक आयंस है, जितने ज्यादा प्रोटॉन होंगे, यानी कि जितना ज्यादा एटॉमिक नंबर होगा, साइज उतना कम होगा। बताया था ना, यहां पर थर्टीन प्रोटॉन टेन इलेक्ट्रॉन को अट्रैक्ट कर रहे हैं, यहां पर ट्वेल्व प्रोटॉन टेन इलेक्ट्रॉन को अट्रैक्ट कर रहे हैं, यहां पर बेचारे नाइन प्रोटॉन टेन इलेक्ट्रॉन को अट्रैक्ट कर रहे हैं। इसका इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज सबसे ज्यादा, इसका उससे कम और इसका सबसे कम, बस उसी से आंसर है जी। आइसोइलेक्ट्रॉनिक आयंस में जिसका एटॉमिक नंबर जितना ज्यादा, उसका इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज भी उतना ज्यादा और साइज उतना कम। अभी अभी पढ़ा इफेक्ट माइन में ई क्या था, इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज ज्यादा, साइज कम, तो इसका जेड स्टार मैक्सिमम, तो इसका साइज सबसे कम, कैल्शियम का सबसे कम होगा, ठीक है। सो आंसर सी, सी हो सकता है, डी हो सकता है। उसके बाद इसका साइज क्या होगा, थोड़ा कम होगा और इसका सबसे कम होगा, आर्गन का सबसे कम। तो आंसर कौन सा हो गया, that is option number D, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, एक और क्वेश्चन देखिए, which of the following question of ionic radii is correctly represented, ठीक है। ए आई पी एम टी 2014 का क्वेश्चन है। ये तीनों आइसोइलेक्ट्रॉनिक है, ठीक। कैसे पता आपको, एल्यूमिनियम का थर्टीन होता है, थ्री लूज किए हुए हैं तो टेन बच गया। मैग्नीशियम का ट्वेल्व होता है, टू लूज किए हुए टेन बच गया। नाइट्रोजन का सेवन होता है, एन के ऊपर थ्री नेगेटिव है, इसका मतलब तीन इलेक्ट्रॉन गेन किए हुए हैं, तो इसका भी कितना हो गया, दैट इज टेन हो गया, ठीक। तो ये आइसोइलेक्ट्रॉनिक है, ये भी आइसोइलेक्ट्रॉनिक है, ये वही तीनों है, दैट इज ये भी आइसोइलेक्ट्रॉनिक है और ये आइसोइलेक्ट्रॉनिक नहीं है, ठीक है। तो बात करते हैं, हमें करेक्ट बताना है, हाँ करेक्ट बताना है। आइसोइलेक्ट्रॉनिक में क्या होता था, जितना ज्यादा इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज यानी कि जितना ज्यादा एटॉमिक नंबर, ठीक है, साइज उतना कम। तो ये तो आंसर नहीं हो सकता, इसका एटॉमिक नंबर सबसे ज्यादा था तो साइज सबसे छोटा होना चाहिए था, ये तो है नहीं, डी तो आंसर नहीं है। क्या बी आंसर हो सकता है? बी भी नहीं है। फिर वही बात, एटॉमिक नंबर सबसे ज्यादा है, ठीक है, तो साइज सबसे कम होना चाहिए था। यहां पर एन ए पॉजिटिव का ये भी गलत है। इसके बारे में अगर हम बात करें, यस, यहां पर एटॉमिक नंबर सबसे ज्यादा, है और साइज सबसे कम, इसका एटॉमिक नंबर सबसे कम और साइज सबसे ज्यादा, तो सी आंसर है। अच्छा सर ए के बारे में भी एक्सप्लेन कर दो, क्या आज ही पढ़ा था हमने ये, ये आज ही पढ़ा हम लोगों ने कि कैटायन का साइज, कैटायन का साइज अपने पेरेंट एटम से छोटा होता है, यानी कि H पॉजिटिव आयन H से छोटा होगा, यानी कि H बड़ा होगा, ठीक। एनायन का साइज आज ही पढ़ा जी हम लोगों ने, अपने पेरेंट एटम से ज्यादा होता है, ठीक है। तो ऑर्डर ये आना चाहिए था, बट ऑर्डर लिखा क्या हुआ है, H नेगेटिव आयन, फिर H पॉजिटिव आयन और फिर H, यानी कि ये भी आंसर हमारा नहीं है। मैं इसी कारण साथ साथ वाली बाकी ऑप्शंस भी डिस्कस करता जा रहा हूं, पता चले कोई और कॉन्सेप्ट पे भी क्वेश्चन आ रहा है तो आप कर सके जो हमने क्लास में ऑलरेडी डिस्कस किया है, ठीक है। अगला क्वेश्चन पढ़ते हैं, correct order of decreasing ionic radii in the electronic ions. सारी आयंस चेक कर लीजिए, सभी आइसो इलेक्ट्रॉनिक आयंस हैं। सर आपको कैसे पता? Cl के पास 17 होते हैं, एक गेन किया हुआ है 18 हो गए। कैल्शियम के पास 20 होते हैं, 2 लूज किए हुए हैं, 18 हो गए। 16 होते हैं, 2 गेन किए हुए हैं, 18 हो गए। 19 होते हैं, एक लूज किया हुआ है, 18 हो गए। तो सबके आइसो इलेक्ट्रॉनिक आयंस हैं, जिसका एटॉमिक नंबर सबसे ज्यादा उसका साइज सबसे कम। 20 एटॉमिक नंबर सबसे ज्यादा, साइज सबसे कम, सबसे कम सिर्फ इसी का आ रहा है, यही आंसर हो गया, खत्म, ठीक है। बाकी तीनों चेक करने की जरूरत ही नहीं है, जरूरी नहीं होता कि आप चारों ऑप्शन चेक करें, ठीक है। आपको टाइम सेव करना आना चाहिए। कैल्शियम आयन का सबसे कम होना चाहिए, तो सबसे कम सिर्फ इसी में है, तो आंसर क्या आ गया, सी। बाकी कुछ चेक करने की जरूरत ही नहीं है। टाइम बचाइए जी, टाइम बचाएंगे, सिलेक्शन तभी होगा। Among the elements calcium manganese, ठीक है, the order of the increasing radii is, ठीक है। हाँ बेटा बात करते हैं, ठीक है। इसको करने से पहले एक ऐसा करते हैं, एक तो छोटी छोटी चीजें बता देते हैं जो कि हमने माइंड पे ही सीखी हैं, उनको देख लें बेटा, फिर हम आगे बढ़ेंगे। ध्यान से सुनिएगा, समझिएगा। हमने पढ़ा कि एटॉमिक रेडियस का कोई भी आंसर या तो एम से आएगा या आई से आएगा या एन से आएगा या ई से आएगा, ठीक है। अब हम वेरिएशन पढ़ रहे हैं एटॉमिक रेडियाई का इन ए पीरियड।
पीरियड में जब हम लेफ्ट टू राइट मूव करते हैं तो क्या चेंज होता है? क्या एम चेंज होता है? जनरली नहीं, आई जनरली नहीं, N that is number of shells नहीं, नंबर ऑफ शेल्स सेम रहती हैं। ई होता है इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज। मैं बता रहा हूं आपको effective nuclear charge left to right जाने पर इंक्रीज होता है। Z star increases on moving from left to right. और माइन में ई में इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज जो कि जेड स्टार है, इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज और रेडियस एक दूसरे के क्या थे? इनवर्सली प्रोपोर्शनल। यानी कि अगर जेड स्टार इंक्रीज हो रहा है, सर जेड स्टार कैसे इंक्रीज हो रहा है? आज ही सिखाया, जेड स्टार होता किसके बराबर है? जेड माइनस सिग्मा, ठीक है। जेड स्टार अगर इंक्रीज हो रहा है और एटॉमिक रेडियस क्या होगा? डिक्रीज। तो इस हिसाब से, अगर इस हिसाब से देखा जाए तो फिर तो यहां पर जो नियॉन होता है या I mean noble gases होती हैं, उनका साइज जो है सबसे छोटा होना चाहिए। अपने पीरियड में नोबल गैसेस का साइज जो है वो सबसे छोटा होना चाहिए, बट ऐसा नहीं होता। क्यों नहीं होता? Noble gases have maximum radii in their period. होना तो सबसे छोटा चाहिए, जिस तरह जो आपने समझाया। सर क्यों? क्या आपको पता है नोबल गैसेस जनरली किसी के साथ रिएक्ट नहीं करती हैं, नियॉन नियॉन के साथ बॉन्ड नहीं बनाता है, ठीक है। तो इसका मतलब हम उनका कौन सा रेडियस मेजर करेंगे? नियॉन का, हीलियम का, आर्गन का कौन सा रेडियस मेजर करेंगे? सब उन, हम उनका मेजर करेंगे वॉन्डरवाल रेडियस, ठीक है। और वॉन्डरवाल रेडियस में आपस में कोई भी ओवरलैपिंग नहीं होती, यही होता है ना, यही होता है ना वॉन्डरवाल रेडियस। और बाकी अगर बात करो आप नियॉन से पहले क्या पाया जाता है? फ्लोरीन, एफ और एफ कोवलेंट रेडियस। उससे पहले कौन पाया जाता है? Oxygen, O two covalent radius. उससे पहले N two, similarly covalent radius. Covalent radius में एटम्स आपस में क्या कर लेते हैं? ओवरलैप। ओवरलैप करते हैं तो क्या आ जाते हैं? पास पास, ठीक है। तो समझ आ गया कि इसका रेडियस ज्यादा क्यों होता है, क्योंकि कौन सा मेजर करते हैं हम लोग, कौन सा मेजर करते हैं इनका? वॉन्डरवाल रेडियस, बिकॉज वही मेजर वीडब्ल्यू मतलब वॉन्डरवाल्स रेडियस किसके लिए? नोबल गैसेस के लिए, ठीक। चलिए जो क्वेश्चन था उसको देख लेते हैं। ये तो अभी हमने वेरिएशन कहां बताया, लेफ्ट टू राइट बताया, ठीक है, बट क्वेश्चन देख लेते हैं। Among the elements calcium, magnesium, phosphorus and chlorine, order of increasing radii. बेटा मैग्नीशियम यहां पाया जाता है, मैग्नीशियम वाले ग्रुप में नीचे कौन पाया जाता है? कैल्शियम।
यहां पर पाया जाता है फॉस्फोरस, और यहां पर क्या पाया जाता है? क्लोरीन। क्या अभी अभी हम लोगों ने पढ़ा, ये सेम ही पीरियड में पाए जाते हैं। अभी अभी हमने पढ़ा लेफ्ट टू राइट जाते हैं तो साइज क्या होता है? डिक्रीज, ठीक है सर। बट अभी ये तो नहीं पढ़ा हम लोगों ने, अभी पढ़ना है वो, ठीक है। टॉप टू बॉटम जाते हैं तो साइज इंक्रीज होता है। आंसर कहां से आएगा? माइन से। माइन में एन क्या होता है? Number of shells. Top to bottom जाते हैं कि आपको पता है शेल्स बढ़ती जाती हैं, ठीक है। हाँ सर, पीरियड बढ़ने का मतलब यही होता है, शेल्स बढ़ते जाना। शेल बढ़ेंगी तो साइज भी बढ़ेगा ही बढ़ेगा। मैग्नीशियम, फॉस्फोरस, क्लोरीन, इधर से इधर जाते हुए size decrease, top to bottom जाते हुए साइज इंक्रीज, ठीक है। तो सबसे ज्यादा, सबसे अगर हम बोलें ज्यादा किसका हो सकता है, सबसे ज्यादा हो सकता है सर कैल्शियम का। क्यों? क्योंकि साइज इंक्रीज हो रहा है टॉप टू बॉटम जाते हुए, ठीक है, कैल्शियम का हो सकता है। और मैग्नीशियम, फॉस्फोरस और क्लोरीन में से लेफ्ट टू राइट जाएंगे, साइज क्या होगा? डिक्रीज, यानी कि क्लोरीन का सबसे कम, फॉस्फोरस का उससे ज्यादा, मैग्नीशियम का उससे ज्यादा। क्या ऐसा ही आ रहा है यहां पर भी? क्लोरीन का सबसे कम, फॉस्फोरस का उससे ज्यादा, मैग्नीशियम का उससे ज्यादा, और कैल्शियम का मैग्नीशियम से ज्यादा आना ही था। आंसर वही से आ रहा है, कहां से? माइन से, एम आई एन ई, ठीक है। तो आंसर क्या हो जाएगा? That is option number B. आगे बढ़ते हैं बेटा, identify the correct order among the following. फिर दोबारा वही आइसो इलेक्ट्रॉनिक आयंस है, ठीक है, सारी की सारी। एटॉमिक नंबर ज्यादा, साइज सबसे कम। एटॉमिक नंबर ज्यादा सबसे ज्यादा सर कैल्शियम का है, तो कैल्शियम यहां पर भी सबसे कम है, यहां पर भी सबसे कम है, यहां पर भी सबसे कम है। तो सर आंसर डी नहीं हो सकता, बट ए बी सी तो हो सकता है। एक और छोटी सी गलती है यहां पर, यहां पर इन्होंने सी एल नहीं लिखा है, तो मैं इसको भी कैंसिल आउट कर देता हूं। टाइपिंग एरर है ऑप्शन नंबर बी में, तो उसको भी, अ, रूल आउट कर देता हूं। बात रह गई अब सारी की सारी इसकी बस, ठीक है। आंसर यहां तो आएगा ए में या सी में से। एटॉमिक नंबर 20, 19, 18, 17, 16, देख रहे हैं जितना ज्यादा एटॉमिक नंबर साइज उतना कम, ठीक है। क्या आंसर सी ही होगा हमारा? जितना कम एटॉमिक नंबर, ठीक है, साइज उतना ज्यादा। किसके लिए? आइसो इलेक्ट्रॉनिक आयंस के लिए। आंसर वही माइन से ही आ रहा है, इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज। बेटा एक और चीज बतानी है इसमें आपको, वो कौन सी? हाँ देखिए, अभी हमने वेरिएशन किसके लिए पढ़ा था? पीरियड में पढ़ा था, लेफ्ट टू राइट पढ़ा था। अगर हम बात करें variation of atomic radii in a group, ठीक है, टॉप टू बॉटम जाएंगे ग्रुप में, ठीक है। अभी अभी बोला था क्या ग्रुप में जाते हैं तो नंबर ऑफ माइन में से ही आंसर आएगा। माइन में एन क्या था? नंबर ऑफ शेल्स इंक्रीज होंगी, तो साइज भी क्या होगा, इंक्रीज होगा। ठीक है सर, समझ आ गया, कोई इशू नहीं है इसमें। ठीक है, अगर सर फिर आपकी बात माने, अगर आपकी बात माने, ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है और पेपर में बहुत बार आया, ठीक है, इस तरह के क्वेश्चन जरूर आते हैं, आंसर वहीं से आएगा, माइंड से। ठीक है, अगर आपकी बात माने तो यहां पर थर्टींथ ग्रुप होता है periodic table में, यहां पर ये बोरॉन है, एल्यूमिनियम है, गैलियम है, फिर नीचे इंडियम है, थैलियम है, उससे नीचे 115 वाला भी है, बट वो रेडियो एक्टिव है तो मैं कंसिडर नहीं कर रहा हूं। ठीक है सर, अगर आपकी बात माने तो टॉप टू बॉटम यहां पर भी आने पर साइज क्या होना चाहिए, इंक्रीज होना चाहिए, नंबर ऑफ शेल्स बढ़ रही है, बट ऐसा नहीं होता, ऐसा नहीं होता। जो गैलियम है, जो गैलियम है, ठीक है, गैलियम का साइज एल्यूमिनियम से बिल्कुल एक पिकोमीटर छोटा होता है या ऑलमोस्ट सेम होता है, ऑलमोस्ट सेम कह लो या बिल्कुल थोड़ा सा छोटा होता है। क्वेश्चन समझ आ गया आपको? ठीक है, क्या क्वेश्चन है, वाई गैलियम, पेपर में अनगिनत टाइम क्वेश्चन आए, has smaller size than aluminium. क्या आज की क्लास में ही हम लोगों ने शील्डिंग इफेक्ट पढ़ा है? क्या आपको पता है कि ये वाले ब्लॉक के, ये जो सबसे पहला ब्लॉक होता है ये एस ब्लॉक के एलिमेंट है गैलियम, यहां पर ये डी ब्लॉक के एलिमेंट है। ठीक, जब भी शील्डिंग इफेक्ट ज्यादा होता है तो इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज कम होता है। मैं प्रूव कर देता हूं, मैं प्रूव कर देता हूं, just give me a sec. ये देखिएगा प्लीज, ये रहा न्यूक्लियस। शील्डिंग इफेक्ट क्या होता था, इनर वाले आउटर वालों को रिपेल करते थे, ठीक, इसे क्या बोलते थे हम लोग, शील्डिंग इफेक्ट। आज पढ़ा है जी हम लोगों ने। ठीक, इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज क्या होता है, न्यूक्लियस की इस आउटर मोस्ट शेल के इलेक्ट्रॉन पर अट्रैक्शन। अगर अंदर वाले ये वाले इलेक्ट्रॉन इसको रिपेल ज्यादा करेंगे तो ये दूर हो जाएगा, ये दूर हो जाएगा। अगर दूर हो जाएगा तो न्यूक्लियस की उसके ऊपर अट्रैक्शन क्या हो जाएगी, कम। न्यूक्लियस की उसके ऊपर अट्रैक्शन क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी। ठीक, बस वही किया जी हम लोगों ने। ठीक है, जितना ज्यादा shielding effect, effective nuclear charge उतना ही कम। अब आ जाओ क्वेश्चन के ऊपर, क्या एल्यूमिनियम से पहले एस ब्लॉक के एलिमेंट है? मैंने आज चार बार एक लाइन रिपीट करी थी, कौन सी वाली? शील्डिंग इफेक्ट सबसे ज्यादा किसका होता है, एस का, फिर पी का, फिर डी का, फिर एफ का। तो अंदर वाले एस वाले हैं, तो इसका मतलब ये सबसे ज्यादा शील्डिंग इफेक्ट शो करेंगे। ठीक है, गैलियम से पहले कौन से ब्लॉक के हैं? डी ब्लॉक वाले। बेचारों का शील्डिंग इफेक्ट बहुत कम होता है। ठीक है, इसका मतलब गैलियम वाले का शील्डिंग इफेक्ट बहुत कम, शील्डिंग इफेक्ट कम तो इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज ज्यादा। इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज क्या होता था? न्यूक्लियस की इलेक्ट्रॉन पर अट्रैक्शन, अट्रैक्शन ज्यादा गैलियम के केस में ज्यादा, तो साइज क्या हो जाएगा, कम। ठीक है, एज आंसर क्या लिखेंगे, आंसर क्या लिखेंगे, as gallium present after present after D block elements, जिनका, जिनका शील्डिंग इफेक्ट कम होता है, weak shielding effect, shielding effect कम तो साइज क्या हो जाएगा, डिक्रीज, क्योंकि इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज बढ़ जाएगा, साइज क्या हो जाएगा, डिक्रीज है। Very very important question, effective nuclear charge ज्यादा तो साइज क्या हो जाएगा, कम। वही माइंड में से ई से आंसर आ रहा है, ठीक है जी। अब बेटा आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट टॉपिक की तरफ, second very important, uh, topic that is ionization enthalpy, ठीक है। और वो है क्या आयोनाइजेशन एंथैल्पी, कैसे लिखेंगे ये देखिए। सबसे पहले तो एक ये निगाह ले लीजिए, सर ये निगाह क्या है, ठीक है, ऐसे एक निमोनिक बना रखा है, ठीक है। N stands for neutral, I stands for isolated, G stands for gaseous and A stands for atom. Neutral का मतलब पता चल गया, उसके ऊपर कोई चार्ज नहीं होना चाहिए। आइसोलेटेड किसी के साथ बॉन्ड ना बना रखी हो। गैसियस का मतलब पता ही है, एटम का मतलब पता ही है, ठीक है। ध्यान से देखिए, क्या ये Cl का निगाह है, है ना? Cl न्यूट्रल है, यस। आइसोलेटेड है, किसी के साथ बॉन्ड नहीं बना रखी। गैसियस है, यस। एटम है। क्या ये सोडियम का निगाह है, ठीक है, न्यूट्रल आइसोलेटेड गैसियस एटम, ठीक है। किसी भी एटम का ये निगाह ले लिया, अब इसको हीट करेंगे हम, ऑब्वियसली हीट करेंगे तो इसके इलेक्ट्रॉन को एनर्जी मिलेगी। वो एनर्जी मिलके क्या करता है, इलेक्ट्रॉन अपनी शेल से ऊपर वाली शेल में जाता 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 है, और एक टाइम ऐसा आता है इतनी एनर्जी मिलती है कि वो एटम से क्या चला जाता है, बाहर। तो जितनी एनर्जी लगेगी इलेक्ट्रॉन को बाहर निकालने के लिए, जितनी एनर्जी लगेगी इलेक्ट्रॉन को बाहर निकालने के लिए, ठीक है, उसे क्या बोलेंगे हम लोग, दैट इज आयोनाइजेशन एनर्जी। एंथैल्पी की टर्म में डेल्टा एच लिखा होगा तो आयोनाइजेशन एंथैल्पी, मतलब दोनों का सेम ही है, मतलब दोनों का सेम है, आयोनाइजेशन एनर्जी या एंथैल्पी, बस वो डेल्टा एच की टर्म में लिखा होगा, ठीक है। Amount of energy required to remove an electron from निगा, ठीक है, amount of energy required to remove an electron from निगा, उसे क्या बोलेंगे आप, आयोनाइजेशन एनर्जी, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं।
अब देखिए आयोनाइजेशन एनर्जी भी कई प्रकार की होती है। जैसे ये देखिए, आपने मैग्नीशियम में से पहला इलेक्ट्रॉन निकाला तो इसको बोलेंगे बेटा हम लोग फर्स्ट आयोनाइजेशन एंथैल्पी। अगर आपने दूसरा इलेक्ट्रॉन निकाला इसमें से, एक इलेक्ट्रॉन ऑलरेडी निकल चुका है, इसे बोलेंगे हम सेकंड आयोनाइजेशन एंथैल्पी। अगर थर्ड निकाला, जो कि बहुत ज्यादा होगी इसकी, ठीक है, क्योंकि दो इलेक्ट्रॉन लूज करने के बाद नोबल गैस कॉन्फ़िगरेशन आ जाएगी, ठीक है, तो उसे क्या बोलेंगे हम, थर्ड आयोनाइजेशन एंथैल्पी। तो ये समझ आ गया, फर्स्ट किसे बोलते हैं, सेकंड किसे बोलते हैं, थर्ड किसे बोलते हैं, ठीक है। अब देखिए फैक्टर्स अफेक्टिंग आयोनाइजेशन एंथैल्पी, मेंडलीव की वो पहली लाइन क्या थी, माइन, ठीक है। उसके बाद दूसरा क्या है वो मेंडलीव का वो वर्ड जिसके ऊपर आयोनाइजेशन एंथैल्पी का हर एक क्वेश्चन हो जाएगा, वो वर्ड है मेरी, ये मेंडलीव बोल रहा है शार्प, ठीक है, क्या है वो, उनकी आंखों, अपनी आंखों के बारे में बात कर रहा है, ठीक है, उसकी आंखें किसी को रिजेंबल करती हैं, किसको करती हैं बाद में बात करेंगे, ठीक है। तो आयोनाइजेशन एंथैल्पी का कोई भी क्वेश्चन आ जाए, आंसर जो है वो शार्प से ही आना है। सर शार्प में ये एस क्या है, एस है स्क्रीनिंग इफेक्ट कह लो या शील्डिंग इफेक्ट कह लो। बेटा स्क्रीनिंग इफेक्ट क्या था, अंदर वाले बाहर वाले इलेक्ट्रॉन को रिपेल करते थे, ठीक ठीक। अगर ये रिपेल ज्यादा करेंगे, अगर ये अंदर वाले इलेक्ट्रॉन बाहर वाले इलेक्ट्रॉन को रिपेल ज्यादा करेंगे, अगर ज्यादा रिपेल करेंगे तो न्यूक्लियस किसके ऊपर अट्रैक्शन क्या हो जाएगी, कम। तो न्यूक्लियस इलेक्ट्रॉन को बहुत ज्यादा अट्रैक्ट नहीं कर पाएगा, नहीं कर पाएगा। तो इसका मतलब इस इलेक्ट्रॉन को बाहर निकालने के लिए तो एनर्जी क्या देनी पड़ेगी, बहुत कम, ठीक है। जैसे मान लेते हैं, ठीक है, एक जनरल एग्जांपल ले रहे हैं, मान लेते हैं कई ऐसे पेरेंट्स होते हैं, ये पेरेंट्स हैं और ये चिल्ड्रन है, ठीक है, उनके बच्चे। जो पेरेंट्स जनरली अगर हम बात करें अपने बच्चों पर बहुत ज़्यादा ध्यान नहीं दे पाते हैं, ठीक है, unfortunately due to one reason और द अदर, ठीक है, आपको पता है वो बच्चों का थोड़ा सा गलत ट्रैक पे जाना क्या हो जाता है, बहुत आसान हो जाता है, ठीक है। तो यहाँ पर भी ऐसा ही हो रहा है, जब ये, ये इसको बहुत ज़्यादा रिपेल करेंगे तो न्यूक्लियस की इसके ऊपर अट्रैक्शन क्या हो जाएगी, कम, कम हो जाएगी। तो इसका मतलब इस इलेक्ट्रॉन को बाहर निकालना एटम से क्या हो जाएगा, बहुत आसान, बहुत कम एनर्जी देनी पड़ेगी, बहुत कम गर्म करना पड़ेगा, इलेक्ट्रॉन बड़ी जल्दी निकल जाएगा, जैसे मेटल्स के केस में होता ही है। ध्यान से सुनो, स्क्रीनिंग इफेक्ट जितना ज्यादा, इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज उतना कम, न्यूक्लियस और इलेक्ट्रॉन की अट्रैक्शन उतनी कम, और आयोनाइजेशन एनर्जी भी उतनी ही कम। स्क्रीनिंग इफेक्ट ज्यादा, आयोनाइजेशन एनर्जी कम। क्या मैं ऐसे भी बोल सकता हूं, इसी लाइन को ऐसे भी लिख सकता हूं, Z star, Z star मतलब effective nuclear charge ionization energy के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है। सर ये कैसे लिख दिया आपने, सर ये कैसे लिख दिया आपने? चलो ये तो ऊपर वाला समझ आ गया, अभी 10 मिनट पहले भी समझाया क्या शील्डिंग इफेक्ट और इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज एक दूसरे के इनवर्सली प्रोपोर्शनल होते हैं। Shielding effect effective nuclear charge के भी इनवर्सली प्रोपोर्शनल है, शील्डिंग इफेक्ट आयोनाइजेशन एनर्जी के भी इनवर्सली प्रोपोर्शनल है। इसका मतलब इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज और आयोनाइजेशन एनर्जी दोनों एक दूसरे के क्या होंगे, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल। न्यूक्लियस और इलेक्ट्रॉन की अट्रैक्शन ज्यादा तो इलेक्ट्रॉन निकालना क्या होगा, बहुत ज्यादा मुश्किल होगा। ठीक है जी, चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट एच, सर ये एच क्या है? एच है half filled and fully filled orbitals. जो कैपिटल लेटर में लिखे हुए उनका मतलब है, जो स्मॉल लेटर में लिखे हुए उनका कोई मतलब नहीं है। क्या आपको पता है हाफ फिल्ड ऑर्बिटल और फुली फिल्ड ऑर्बिटल स्टेबल होते हैं? सर स्टेबल होते हैं तो उनमें से इलेक्ट्रॉन निकालना क्या होगा, मुश्किल। अगर इलेक्ट्रॉन निकालना मुश्किल होगा तो उनके आयोनाइजेशन एनर्जी क्या होगी, ज्यादा। उनकी आयोनाइजेशन एनर्जी क्या होगी, ज्यादा। स्पेस नहीं है, नेक्स्ट पेज पे लिख रहा हूं, वापस आऊंगा यहां पे जी। Half filled and fully filled stable होते हैं, स्टेबल होते हैं, उनमें से इलेक्ट्रॉन निकालना क्या होता है, मुश्किल होता है। ठीक है, तो सबसे पहले बात करेंगे हम पी और डी में से। सर हाफ फिल्ड और फुली फिल्ड दोनों स्टेबल होते हैं, दोनों में से इलेक्ट्रॉन निकालना मुश्किल होता है, बट हाफ फिल्ड और फुली फिल्ड में से कौन ज्यादा स्टेबल होता है, फुली फिल्ड वाले। कौन? फुली फिल्ड वाले। ठीक है, तो पी सिक्स में से इलेक्ट्रॉन निकालना मुश्किल है as compare to D ten. P six fully filled है, डी टेन भी फुली फिल्ड है, बट दोनों में से पी सिक्स में से ज्यादा है। सर पी सिक्स में से ही क्यों ज्यादा है, डी टेन में से क्यों नहीं ज्यादा, वो भी पता चल जाएगा, सिर्फ पांच मिनट का टाइम दीजिए। ठीक है, ये दोनों फुली फिल्ड, फिर उसके बाद पी थ्री और डी फाइव, स्टेबिलिटी इंक्रीजेस तो आयोनाइजेशन एनर्जी भी क्या होगी, इंक्रीज होगी। ठीक, next A, A stands for atomic radius या रेडियाई लिख लो। रेडियस जितना छोटा न्यूक्लियस के इलेक्ट्रॉन, न्यूक्लियस इलेक्ट्रॉन के क्या होगा, उतना पास पास होगा, तो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन क्या होगी, ज्यादा। न्यूक्लियस इलेक्ट्रॉन की फोर्स ऑफ अट्रैक्शन क्या होगी, ज्यादा, तो इलेक्ट्रॉन निकालना बहुत मुश्किल, यहां पर एनर्जी क्या देनी पड़ेगी, बहुत ज्यादा। इसका मतलब एटॉमिक रेडियस और आयोनाइजेशन एनर्जी दोनों एक दूसरे के क्या होंगे, इनवर्सली प्रोपोर्शनल। साइज कम, इलेक्ट्रॉन निकालना मुश्किल, आयोनाइजेशन एनर्जी ज्यादा, साइज एटम का ज्यादा, न्यूक्लियस से इलेक्ट्रॉन बहुत दूर है, दोनों के बीच में कोई फोर्स ऑफ अट्रैक्शन है ही नहीं, तो न्यूक्लियस में से इलेक्ट्रॉन निकालना क्या होगा, बहुत आसान होगा। ठीक है, पी लास्ट, पी है पेनिट्रेशन इफेक्ट।
पेनिट्रेशन इफेक्ट और आयोनाइजेशन एनर्जी एक दूसरे के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होते हैं। सर ये पेनिट्रेशन इफेक्ट है क्या, क्या नहीं, अगले पेज पे समझा रहा हूं, स्पेस नहीं है एक्चुअली। हाँ देखिए प्लीज, पेनिट्रेशन इफेक्ट। सर ये पेनिट्रेशन इफेक्ट का मतलब क्या होता है? मतलब वही है जी, पेनिट्रेशन इफेक्ट कि कौन न्यूक्लियस के ज्यादा पेनिट्रेटेड है, कौन न्यूक्लियस के ज्यादा पास है। क्या चार सबशेल्स हमें मेनली पढ़नी होती है? Yes, S P D F. अगर मैं शेल नंबर सेम रख लूं, शेल नंबर सेम यानी कि मैं four S, four P, four D, four F को कंपेयर कर रहा हूं, ऐसा नहीं कि ये फोर एस है और ये थ्री पी है, मैं तब की बात नहीं कर रहा हूं, सबका शेल नंबर सेम होना चाहिए, ठीक है। सबसे पहले न्यूक्लियस के सबसे पास होती है एस, यानी कि उसका पेनिट्रेशन इफेक्ट सबसे ज्यादा होता है। पी न्यूक्लियस से थोड़ी दूर होती है, डी उससे भी दूर होती है, एफ सबसे दूर होती है, ठीक है। अगर इसका पेनिट्रेशन इफेक्ट सबसे ज्यादा, ये न्यूक्लियस के पास सबसे ज्यादा, तो इसमें से इलेक्ट्रॉन निकालना सबसे मुश्किल, क्योंकि अट्रैक्शन ज्यादा होगी, तो इसका आयोनाइजेशन एनर्जी भी क्या होगी, सबसे ज्यादा। तो अगर आप राइट टू लेफ्ट देखें, राइट टू लेफ्ट देखें, पेनिट्रेशन इफेक्ट इंक्रीज होगा एंड आयोनाइजेशन एनर्जी भी क्या होगी, इंक्रीज होगी। आयोनाइजेशन एनर्जी भी क्या होगी, इंक्रीज। पेनिट्रेशन इफेक्ट क्या है, कौन न्यूक्लियस, कौन सबशेल न्यूक्लियस के कितना पास है, कौन सी सबशेल न्यूक्लियस के कितना पास है। एस सबशेल सबसे पास होती है, पी उससे दूर, डी उससे दूर, एफ सबसे दूर, ठीक है। जितनी पास, फोर्स ऑफ अट्रैक्शन ज्यादा, इलेक्ट्रॉन निकालना मुश्किल, आयोनाइजेशन एनर्जी उतनी ज्यादा। क्वेश्चन कोई भी आ जाए आयोनाइजेशन एनर्जी का, आंसर इसी से आना है, दैट इज शार्प से, ठीक है। हम पढ़ रहे हैं variation of ionization energy in a period. क्या हम सबको पता है पीरियड में हम मूव कहां से कहां करते हैं? Sir left to right move करते हैं। शार्प में से कौन सी ऐसी चीज है जो कॉन्टिन्यूसली चेंज होती है, कॉन्टिन्यूसली चेंज होती है? सर that is sharp में से है ए। ए क्या है? Atomic radius. क्या लेफ्ट टू राइट जाने पर एटॉमिक रेडियस जनरली बात करें तो डिक्रीज होता है? यस। क्या शार्प में हमने पढ़ा था एटॉमिक रेडियस और आयोनाइजेशन एनर्जी एक दूसरे के क्या होते हैं? Inversely proportional. क्या होते हैं एक दूसरे के, क्या होते हैं? इनवर्सली प्रोपोर्शनल। यानी कि रेडियस अगर क्या आ रहा है डिक्रीज, तो आयोनाइजेशन एनर्जी क्या होगी? इंक्रीज। ये तो जनरल हो गया सर। अब बताओ जो ये तो जनरल है, ठीक है, अब बताओ जो क्वेश्चंस आएंगे पेपर में वो कैसे सॉल्व करेंगे। बता मैं कम से कम बीस बार चुका हूं, कोई भी क्वेश्चन आ जाए आयोनाइजेशन एंथैल्पी का आंसर शार्प से ही आएगा। देखो कैसे, पहला क्वेश्चन ये कर लेते हैं, चलो बेरिलियम और बोरॉन के बारे में बात कर लें, किसकी आयोनाइजेशन एनर्जी ज्यादा होगी और क्यों, ठीक है। बेरिलियम लेफ्ट हैंड साइड पे पाया जाता है, बोरॉन राइट हैंड साइड पे जाया जाता है। अगर यही बात मान लूं साइज डिक्रीज, तो आयोनाइजेशन एनर्जी इसकी ज्यादा होनी चाहिए, इसकी कम होनी चाहिए, बट है नहीं ऐसा। क्यों, क्यों वो देखिए जरा, ठीक है। बेरिलियम क्या एटॉमिक नंबर कितना है, 4, इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन 1s2 2s2। अच्छा एक छोटी सी बात रह गई यार, मैंने बोला ना मैं 5 मिनट में बताऊंगा, बट समहाउ माइंड से स्लिप हो गया, बता दिया है, बस ये नहीं बताया कि मैंने बता दिया है, ठीक है। मैं बताता हूं मैं क्या बात कर रहा हूं। ये देखिए मैंने अभी अभी ये यहां पर लिखा था, हाँ, कि हाफ फील्ड और फुली फील्ड में से पी सिक्स वाला में से इलेक्ट्रॉन निकालना ज्यादा मुश्किल होगा एज कंपेयर टू डी वाले से, है ना, डी टेन। ये देखो लिखा है, उसका आंसर पता कहां पे है, मैंने बता दिया, ये रहा आंसर, ये रहा आंसर। पी में से इलेक्ट्रॉन निकालना मुश्किल होगा एज कंपेयर टू डी, तो समझ आ गया पी सिक्स में से इलेक्ट्रॉन निकालना ज्यादा मुश्किल क्यों है एज कंपेयर टू डी टेन, क्योंकि इसका पेनिट्रेशन इफेक्ट क्या होगा, ज्यादा होगा, ठीक है। चलिए क्वेश्चन पे वापस आ जाते हैं बेटा। बेरिलियम ये रहा, बोरॉन की बात करें तो एटॉमिक नंबर कितना है, 5, one S two, two S two, two P one, ठीक। शार्प में से क्या आपको एच के बारे में अगर हम बात करें, that is half filled and fully filled orbital, क्या आपको नजर आ रहा है यहां पर, क्या आपको नजर आ रहा है यहां पर, एस यहां पर फुल्ली फिल्ड है, ठीक है, इस कारण इसकी आयनाइजेशन एनर्जी ज्यादा, फुली फिल्ड स्टेबल होगा, एक रीजन, ठीक। यहां पर पी क्या है, P, sir P partially filled है, क्योंकि पी में 3 होते थे तो हाफ फिल्ड होता था, पी में 6 होते थे तो वो फुली फिल्ड होता था। ना ये हाफ फिल्ड है ना ये फुली फिल्ड है, यही इलेक्ट्रॉन निकलना है ना बाहर जब आयोनाइजेशन एनर्जी दोगे, ठीक है, तो ना ये हाफ फिल्ड है ना फुली फिल्ड है, इसका मतलब अनस्टेबल है, अनस्टेबल है तो इलेक्ट्रॉन जल्दी निकल जाएगा, तो इसकी आयोनाइजेशन एनर्जी कम और इसकी ज्यादा। क्या रीजन हुआ, क्या रीजन हुआ, क्या लिखेंगे, बेरिलियम में इलेक्ट्रॉन कहां से निकालना है हमें, फुली फिल्ड में से। एक रीजन क्लियर लिख दूंगा मैं अभी, एक रीजन क्लियर। दूसरा, क्या यहां पर इलेक्ट्रॉन हमें एस में से निकालना है और यहां पर हमें पी में से निकालना है, क्या शार्प में से दूसरा रीजन नजर आया? Yes, that is penetration effect, ठीक है, एस का पेनिट्रेशन इफेक्ट ज्यादा, आयनाइजेशन एनर्जी ज्यादा, पी का पेनिट्रेशन इफेक्ट कम, आयनाइजेशन एनर्जी कम। तो बेरिलियम बोरॉन में से किसका ज्यादा होगा, बेरिलियम का। क्या कारण है वो बता भी दिया, ये प्रीवियस ईयर में आया भी हुआ है क्वेश्चन, आज करेंगे भी हम, बट 2 मिनट बाद, पहले लिख लें रीजन क्या था। Beryllium has fully filled orbital, एक तो फुली फिल्ड है, दूसरा उसके पास हाई पेनिट्रेशन इफेक्ट, जिसके कारण उसकी आयोनाइजेशन एनर्जी ज्यादा होगी। ठीक, इसी तरह का एक और क्वेश्चन जो पेपर में आया हुआ है और आई होप आप आंसर बताएंगे अब की बार। नाइट्रोजन और ऑक्सीजन दोनों में से किसकी ज्यादा होनी चाहिए किसकी नहीं। फिर वही लेफ्ट टू राइट बात करें तो नाइट्रोजन राइट हैंड साइड पे पाया जाता है, साइज कम, आयोनाइजेशन एनर्जी इसकी ज्यादा होनी चाहिए, बट ऐसा होता नहीं है। आंसर शार्प में से ही आएगा। कैसे? Nitrogen one S two, two S two, two P three, oxygen eight, one S two, two S two, two P four. क्या आंसर समझ आ गया जी आपको? ठीक है, आई होप सो आंसर आपको समझ आ चुका है जी मेरे बताने से पहले। क्या यहां पर ये क्या है? हाफ फिल्ड, शार्प में है ना, एच क्या है? Half filled, half filled stable, ionization energy ज्यादा। ये पी फोर में से इलेक्ट्रॉन निकालना, ये पार्शियली फिल्ड है, स्टेबल नहीं है, तो इसमें से इलेक्ट्रॉन निकालना आसान, इसमें से इलेक्ट्रॉन निकालना मुश्किल। ठीक है, so nitrogen has higher ionization energy as it is half filled, therefore क्या होगा? स्टेबल, जिसके कारण उसकी आयोनाइजेशन एनर्जी क्या होगी? ज्यादा। ठीक, एक लास्ट चीज और बता देते हैं, फिर उसके बाद क्वेश्चन शुरू करते हैं आयोनाइजेशन एंथैल्पी के। ठीक है, that is variation of ionization energy in a group. Top to bottom जाएंगे, शार्प में से कौन सी चीज जो है वो कॉन्टिन्यूअसली चेंज होती है? That is a atomic radius. तो एटॉमिक रेडियस क्या होगा? इंक्रीज। और एटॉमिक रेडियस और आयोनाइजेशन एनर्जी एक दूसरे के क्या थे? इनवर्सली प्रोपोर्शनल, यानी कि आयोनाइजेशन एनर्जी क्या होगी? डिक्रीज। ठीक है सर, ये बात भी समझ आ गई। सर अगर आपकी बात को सच मान लिया जाए तो ये देखिए, ये क्वेश्चन भी अनगिनत टाइम पेपर में आ चुका है जी। Boron, aluminium, gallium, top to bottom जाएं तो आयोनाइजेशन एनर्जी क्या होनी चाहिए? डिक्रीज होनी चाहिए, यानी कि गैलियम की कम होनी चाहिए एज कंपेयर टू एल्यूमिनियम। ठीक है, बट ऐसा नहीं है। क्वेश्चन क्या है? गैलियम हैज हायर, होनी लोअर चाहिए थी, higher ionization energy than aluminium. Why? बहुत बार क्वेश्चन आया ये। ठीक है, आंसर डिस्कस हम लोग कर चुके हैं जी। क्या याद आया? गैलियम किसके बाद प्रेजेंट है? डी ब्लॉक के बाद। डी ब्लॉक वालों का सबसे ज्यादा शील्डिंग इफेक्ट किसका होता था? एस वालों का, फिर पी वालों का, फिर डी वालों का और फिर एफ वालों का। तो गैलियम से पहले कौन से वाले हैं? डी ब्लॉक वाले, जिनका शील्डिंग इफेक्ट कम, शील्डिंग इफेक्ट कम, तो आयोनाइजेशन एनर्जी ज्यादा। ये देखो लिखा है यहां पे, यहीं पे लिखा है, कहां गया?
ये लिखा है, ये देखो शील्डिंग इफेक्ट या स्क्रीनिंग इफेक्ट, ये अगर कम हो जाएगा तो आयोनाइजेशन एनर्जी बढ़ जाएगी, क्योंकि दोनों एक दूसरे के क्या हैं, इनवर्सली प्रोपोर्शनल। ठीक, तो बस यही लिखना, gallium is has higher ionization energy as present after, किनके बाद प्रेजेंट है ये, D block which has less shielding effect. बस जी शील्डिंग इफेक्ट कम होगा तो आयोनाइजेशन एनर्जी बढ़ जाएगी, आयोनाइजेशन एनर्जी बढ़ जाएगी। ठीक, चलिए आगे बढ़ते हैं। आप कुछ क्वेश्चंस देखते हैं। NEET 2019 में ही आया क्वेश्चन क्या है, सेकंड पीरियड के एलिमेंट्स हैं, आपसे करेक्ट इंक्रीजिंग ऑर्डर पूछा हुआ है फर्स्ट आयोनाइजेशन एंथैल्पी का। बेरिलियम, बोरॉन, नहीं लिथियम से शुरू होगा बेटा, गिव मी अ सेक। हाँ लिथियम है, lithium, beryllium, boron, carbon, nitrogen, oxygen, fluorine, neon. एक अगर सिंपल देखें लेफ्ट टू राइट जाएगा, साइज डिक्रीज होगा, आयोनाइजेशन एनर्जी बढ़ेगी। बट क्या अभी अभी थोड़ी देर पहले हमने शार्प की हेल्प से क्या दो एक्सेप्शन पढ़े थे? बेरिलियम और बोरॉन में से ज्यादा होनी किसकी चाहिए थी? बोरॉन की, बट होगी किसकी? बेरिलियम की। रीजन अभी अभी पढ़ा जी, अभी अभी पढ़ा जस्ट फाइव मिनट्स पहले, ठीक है। और देखिए क्या एक और एक्सेप्शन पढ़ा था इसमें, नाइट्रोजन और ऑक्सीजन में से ज्यादा होनी किसकी चाहिए थी? ऑक्सीजन की, बट होती किसकी है? दैट इज नाइट्रोजन की। रीजन अभी अभी पढ़ा जी, ठीक है। तो बस लिथियम की सबसे कम, नियॉन की सबसे ज्यादा, और ये दो एक्सेप्शन देखो जरा, लिथियम की सबसे कम, नियॉन की सबसे ज्यादा, और दो एक्सेप्शन कहाँ है वो दो एक्सेप्शन, वो ये रहे, यही है ना, लिथियम की सबसे कम, नियॉन की सबसे ज्यादा, बेरिलियम बोरॉन में से होनी बेरिलियम की चाहिए थी, बोरॉन की होनी चाहिए थी, बट होगी किसकी? बेरिलियम की। ऑक्सीजन नाइट्रोजन में से ज्यादा होनी किसकी चाहिए थी? ऑक्सीजन की, बट होगी किसकी? नाइट्रोजन की। लो जी, क्वेश्चन का आंसर आ भी चुका है, that is with the help of Sharpe, ठीक, half filled and fully filled orbitals. अगला क्वेश्चन देखिए, ये न्यूमेरिकल है। First, second and third ionization energy, first ionization energy, second ionization energy, third ionization energy aluminium की दे रखी है। फर्स्ट के लिए इतनी एनर्जी लग रही है, सेकंड के लिए इतनी लग रही है, थर्ड के लिए इतनी लग रही है। एक मोल के लिए, ये लाइन इंपॉर्टेंट है, वन मोल के लिए आपसे पूछा हुआ है एनर्जी रिक्वायर्ड कैलकुलेट, बताइए कितनी एनर्जी लगेगी अगर आप एल्यूमिनियम से एल्यूमिनियम थ्री पॉजिटिव आयन कन्वर्ट करना चाहते हैं। ठीक है, वो भी तो एल्यूमिनियम से एल्यूमिनियम थ्री पॉजिटिव आयन ही कन्वर्ट कर रहा है। पहले एल्यूमिनियम से एल्यूमिनियम वन पॉजिटिव आयन बनाएगा, फिर वो इलेक्ट्रॉन और लूज करेगा तो एल्यूमिनियम टू पॉजिटिव आयन बनेगा, फिर वो इलेक्ट्रॉन और लूज करेगा तो एल्यूमिनियम थ्री पॉजिटिव आयन बनेगा। ठीक है, जो एनर्जी लगेगी, ठीक है, वो कितनी है? Five seventy eight plus one eight one seven plus two seven four five, ठीक है, फॉर वन मोल। आपको टू सेवेंटी मिलीग्राम के लिए बतानी है, फॉर वन मोल एनर्जी कितनी लग रही है? That is 578, 2745, 1817, 578, 5130 kilo joule per mole. But आपसे तो 1 मोल के लिए एनर्जी लग रही है, हमें कितने के लिए पूछी हुई है? सिर्फ 270 मिलीग्राम। क्या हमें नंबर ऑफ मोल्स निकालने आते हैं? Yes sir, that is mass in gram divided by gram atomic mass. आपको 270 मिलीग्राम दे रखा है, क्या मिलीग्राम यही होता है? मिलीग्राम को ग्राम में कन्वर्ट करने के लिए टेन इस माइनस थ्री से क्या कर दूंगा, मल्टीप्लाई, या 1000 से डिवाइड कर दूंगा, बात क्या है same, divided by gram atomic mass कितना उसका 27। क्या बेटा इसको सॉल्व करूंगा तो टेन इस फोर माइनस टू मोल आ जाएगा, टेन इस फोर माइनस टू मोल्स आ जाएगा। 1 मोल के लिए इतनी एनर्जी लग रही है तो बताओ टेन इस फोर माइनस टू के लिए कितनी लगेगी? सर मल्टीप्लाई कर दीजिए, 5130 into ten raise to power minus two comes out to be 51.3 या 51, ये 4 आएगा क्या? 4 2 6, 6 और 1 7, हाँ 14 है, ये 5140 है, 5140 है, ठीक है। तो 5140 into ten raise to minus two comes out to be कितना हो जाएगा बेटा? 51.40 kilo joule. The answer would be B option, ठीक है। सिंपल न्यूमेरिकल था, ठीक है, यूनिटरी मेथड में फर्स्ट चैप्टर से आप बोल सकते हो, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में बात करते हैं बेटा। क्वेश्चन क्या है अच्छी तरीके से पढ़ ले। Among the following configuration which one have the highest ionization energy? Answer sharp से ही आएगा जी, ठीक है। हाईएस्ट मतलब सबसे ज्यादा, पार्शली फिल्ड है, लास्ट इलेक्ट्रॉन पी टू नहीं हो सकती हाईएस्ट, लास्ट इलेक्ट्रॉन पी वन नहीं हो सकती हाईएस्ट। यहां पर four P three half filled, P three है हाफ फिल्ड, शार्प में एच, यहां पर भी three P three half filled, ठीक है। तो दोनों ही हाफ फिल्ड है, वो भी पी थ्री है, वो भी पी थ्री है। सर अब इन दोनों में से कैसे निकालेंगे? फिर भाई शार्प लगाइए। सबसे पहले कौन सा भरा जाएगा, क्या थ्री पी भरा जाएगा कि फोर पी भरा जाएगा? सर पहले थ्री पी भरा जाएगा, वो न्यूक्लियस के क्या होगा, ज्यादा पास होगा, ज्यादा पास होगा तो इलेक्ट्रॉन निकालना मुश्किल होगा, ठीक है। ये वाला छोटा है साइज में, वो वाला बड़ा है साइज में, तो इसका मतलब डी वाले की ज्यादा होगी, बी की भी ज्यादा होगी, बट डी और बी में से डी की क्या होगी ज्यादा, साइज छोटा, शार्प में ए एटॉमिक रेडियस, ठीक है। आगे बढ़ते हैं बेटा, एक और क्वेश्चन है। क्या है question? Which one of the following an atom has the lowest ionization energy, ठीक है, लोएस्ट सबसे कम, इसके बारे में बात करते हैं। ये देखो शार्प में फुली फिल्ड काफी ज्यादा होगी तो आंसर नहीं हो सकता। P three half filled, sharp में एच स्टेबल होगा, नहीं हो सकती, ठीक है। अब ये दोनों में से आंसर होगा या तो बी या डी। क्या आपको पता है अगर ये इलेक्ट्रॉन लूज करेगा ये इलेक्ट्रॉन लूज करेगा तो ये बन जाएगा one s two, two s two, two p four, ठीक। और अगर डी वाला इलेक्ट्रॉन लूज करेगा one s two, two s two, two p six, three s one. Electron lose करने के बाद one s two, two s two, two p six. अरे भाई अगर इसने इलेक्ट्रॉन लूज कर दिया तो ये क्या बना लेगा, ये one s two, two s two, two p six, यानी कि फुली फिल्ड हो जाएगा। इलेक्ट्रॉन लूज करने के बाद फुली फिल्ड हो जाएगा, स्टेबल हो जाएगा। तो ये तो चाहेगा भैया मेरे से मेरा एक इलेक्ट्रॉन ले लो, ठीक है, बट मुझे स्टेबल कर दो, तो ये बहुत जल्दी इलेक्ट्रॉन लूज करेगा। तो आंसर क्या होगा हमारा, ऑप्शन नंबर डी। ना ए होगा, ना सी होगा, ना बी होगा, ठीक है। आंसर क्या होगा हमारा, डी। एक इलेक्ट्रॉन लूज करते ही स्टेबल हो जाएगा, तो हर कोई स्टेबल ही होना चाहता है, ठीक। आगे बढ़ते हैं। The first ionization potential of nitrogen and oxygen, ठीक है, चार ऑप्शन दे रखी है। क्या सर हमें ये वैल्यूज याद होनी चाहिए थी? नहीं, आज ही पढ़ाया था जी हम लोगों ने। नाइट्रोजन और ऑक्सीजन में से ज्यादा होनी किसकी चाहिए थी? ठीक है, ऑक्सीजन की है किसकी? नाइट्रोजन की। शार्प के थ्रू ही पढ़ाया था, तो नाइट्रोजन की ज्यादा होगी, ऑक्सीजन की कम होगी। पहले वैल्यू किसकी लिखी हुई है? नाइट्रोजन की, फिर ऑक्सीजन की। तो पहली वाली वैल्यू ज्यादा, दूसरे वाली वैल्यू कम, एक ही ऑप्शन है सर, ऑप्शन नंबर डी, है ना। पहले वाली वैल्यू 11.32, अगले वाली 8.21। यहां पर दोनों सेम है, यहां पर भी दोनों सेम है, यहां पर पहले वाली कम है, दूसरे वाली ज्यादा है। ऐसा नहीं हो सकता, नाइट्रोजन की ज्यादा आनी थी और ऑक्सीजन की कम आनी थी, तो पहले नाइट्रोजन और फिर ऑक्सीजन। देखते हैं आंसर आ गया जी ऑप्शन नंबर डी, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। द आयोनाइजेशन एनर्जी, तीन एलिमेंट्स हैं, एक है ए बी सी, ठीक है, ए की दे रखी है, बी की, सी की दे रखी है, ठीक है। आपसे पूछा हुआ है element which represents an alkali metal. Alkali metal first group के मेटल्स होते हैं। क्या आपको पता है फर्स्ट ग्रुप का कोई भी मेटल हो, जैसे मान लो सोडियम है, अगर ये एक इलेक्ट्रॉन लूज कर देता है, अगर ये एक इलेक्ट्रॉन लूज कर देता है यानी कि Na पॉजिटिव में कन्वर्ट हो गया, तो क्या आपको पता है ये बहुत ज्यादा स्टेबल हो जाता है, बहुत ज्यादा स्टेबल हो जाता है। तो जब भी एल्कली मेटल पहचानना हो ना, इसकी फर्स्ट आयोनाइजेशन एनर्जी, एक इलेक्ट्रॉन निकालना इसमें से बहुत आसान होगा, ठीक है, क्योंकि एक इलेक्ट्रॉन लूज करने के बाद ये क्या हो जाएगा, स्टेबल हो जाएगा। तो इसकी फर्स्ट आयोनाइजेशन एनर्जी बहुत कम होगी और सेकंड आयोनाइजेशन एनर्जी बहुत ज्यादा होगी, ठीक है। फर्स्ट कम, सेकंड बहुत ज्यादा। क्या ऐसी कोई ऑप्शन है? फर्स्ट कम है, सेकंड ज्यादा है, फर्स्ट कम है, सेकंड ज्यादा है, फर्स्ट कम है और सेकंड बहुत ज्यादा है, तो इसका मतलब ए क्या हो सकता है, एल्कली मेटल हो सकता है। एक हमें और पहचानना है इसमें एल्कालाइन अर्थ मेटल कौन है। एल्कालाइन अर्थ मेटल होता है सेकंड ग्रुप वाले, इनकी पहचान देखो क्या है।
इनकी पहचान देखो क्या है, फर्स्ट और सेकंड में से सेकंड ज्यादा होगी, वो तो सबकी ही ज्यादा होती है, बट फर्स्ट और सेकंड में डिफरेंस बहुत ज्यादा नहीं होगा। फर्स्ट और सेकंड में डिफरेंस बहुत ज्यादा नहीं होगा। सर क्यों नहीं होगा, ऐसा क्यों? अब आप ये बताओ ऐसा क्यों, ठीक है, क्यों? क्योंकि ये एक इलेक्ट्रॉन लूज करने के बाद, एक इलेक्ट्रॉन लूज करने के बाद इनके पास बस एक और इलेक्ट्रॉन रह जाता है लूज करने के लिए, एक और। जैसे ही लूज कर देंगे ये स्टेबल हो जाएंगे, और हर कोई स्टेबल होना चाहता है, हर कोई स्टेबल होना चाहता है, पता है ना स्टेबल कैसे हो गए हैं, फिर वही फुल्ली फिल्ड कॉन्फ़िगरेशन आ गई है, ठीक है। तो हर कोई स्टेबल होना चाहता है, ठीक है। तो इसका मतलब फर्स्ट और सेकंड में डिफरेंस होगा, पर बहुत ज्यादा डिफरेंस नहीं होगा। चेक करके देखते हैं क्या ऐसी कोई ऑप्शन है। अल्कालाइन अर्थ मेटल, ठीक है, क्या फर्स्ट और सेकंड में से सेकंड ज्यादा, फर्स्ट और सेकंड में से सेकंड ज्यादा, ठीक है। यहां पर भी डिफरेंस, अ, जो है वो लगभग डबल है, यहां पर भी डबल है, बट एक मेटल लाइन में से और एक नॉन मेटल है। नॉन मेटल हमेशा periodic table में राइट हैंड साइड पे पाए जाते हैं, जिनकी आयोनाइजेशन एनर्जी ज्यादा होती है, साइज कम होता है, आयोनाइजेशन एनर्जी ज्यादा होती है। इसका मतलब ये तो नहीं हो सकता अल्कालाइन अर्थ मेटल, यही होगा। So B is alkaline earth metal. C क्यों नहीं हो सकता? क्योंकि सी की पहली आयोनाइजेशन एनर्जी ही ज्यादा है, मेटल और नॉन मेटल्स में से नॉन मेटल की ज्यादा होती है, ठीक है, और मेटल्स की क्या होती है, कम। आंसर आ चुका है, नॉन मेटल कौन होगा, that is सी होगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं बेटा, नहीं एक क्वेश्चन रह गया, हाँ क्वेश्चन क्या है देखें जरा। Why ionization energy I E one, I E one कहने का मतलब पता क्या है, फर्स्ट आयोनाइजेशन एनर्जी। क्या? फर्स्ट आयोनाइजेशन एनर्जी। ये रहा carbon, one S two, two S two, two P two. और बोरॉन की बात करें, फर्स्ट आयोनाइजेशन एनर्जी किसकी, कार्बन की ज्यादा है, ठीक है, लेफ्ट टू राइट जाते हैं, बोरॉन पहले आता है, कार्बन बाद में आता है, तो कार्बन की ज्यादा होगी, साइज छोटा है, ठीक है। बट रिवर्स ट्रू है फॉर आयोनाइजेशन एनर्जी सेकंड। अगर सेकंड आयोनाइजेशन एनर्जी की बात करें, दोनों एक एक इलेक्ट्रॉन लूज कर चुके हैं, ये कार्बन नहीं है, कार्बन पॉजिटिव है, ये बोरॉन नहीं है, बोरॉन पॉजिटिव है, एक एक इलेक्ट्रॉन लूज कर चुके हैं, ये बन चुका होगा, ये बन चुका होगा। अब बताओ भाई, सेकंड आयोनाइजेशन एनर्जी बोरॉन की क्यों ज्यादा होगी? अगर फर्स्ट कार्बन की ज्यादा थी तो सेकंड बोरॉन की क्यों ज्यादा होगी? क्या सबको नजर आ रहा है कि अब की बार इलेक्ट्रॉन किस में से निकालना है, एस में से, जो क्या है, फुल्ली फिल्ड, तो स्टेबल है।
तो इलेक्ट्रॉन निकालना मुश्किल है, इस कारण बोरॉन की सेकंड आयोनाइजेशन एनर्जी ज्यादा है। और कार्बन की फर्स्ट क्यों ज्यादा थी? Size small, therefore first ionization energy is high. Comparison इन दोनों का होगा। अब इसके बारे में बात करें, फुली फिल्ड है, स्टेबल है, इसमें से इलेक्ट्रॉन निकालना मुश्किल होगा, तो सेकंड आयोनाइजेशन एनर्जी हाई होगी। ठीक, सिंपल सा क्वेश्चन था। अगला टॉपिक की तरफ मूव करते हैं बेटा। टॉपिक क्या है? इलेक्ट्रॉन गेन एंथैल्पी या इलेक्ट्रॉन एफिनिटी। मैं इलेक्ट्रॉन एफिनिटी के टर्म में बताऊंगा इसको, ठीक है, मतलब दोनों का क्या है, सेम, ठीक है। जरा ध्यान से सुनिए समझिए, ठीक है। सबसे पहले तो एक निगाह ले लीजिए। अब ये मत पूछिएगा निगाह का मतलब क्या होता है, न्यूट्रल आइसोलेटेड गैसियस एटम, ठीक है सर। ये रख लिया हमने एक निगाह, इसमें एक इलेक्ट्रॉन ऐड करिए। आयनाइजेशन एनर्जी में निगाह में से इलेक्ट्रॉन निकाल रहे थे, यहां पर निगाह में इलेक्ट्रॉन डालेंगे, ठीक है सर। जो भी एनर्जी रिलीज होगी, जो भी एनर्जी रिलीज होगी उसे क्या बोलेंगे हम? इलेक्ट्रॉन गेन एंथैल्पी। क्या बोलेंगे उसे हम? इलेक्ट्रॉन गेन एंथैल्पी, ठीक है, इलेक्ट्रॉन गेन एंथैल्पी, ठीक। इलेक्ट्रॉन गेन एंथैल्पी जब ज्यादा होती है, sir what do you mean by ज्यादा? जब कोई भी एटम चाहेगा कि उसके पास इलेक्ट्रॉन आए, जब कोई भी एटम चाहेगा कि उसके पास इलेक्ट्रॉन आए, तो इलेक्ट्रॉन गेन एंथैल्पी नेगेटिव होती है। इलेक्ट्रॉन गेन एंथैल्पी नेगेटिव होती है। मैं मतलब समझाता हूं। कोई दो एटम रख लिए हमने, कोई दो एटम रख लिए, एक रख लिया मैंने एक्स, ऐसे नाम रखा है बस, उसकी इलेक्ट्रॉन गेन एंथैल्पी आई minus three hundred kilo joule per mole, और एक कोई दूसरा एटम वाई है, उसकी इलेक्ट्रॉन, ये वाई है, वाई के ऊपर नेगेटिव, उसकी बेटा इलेक्ट्रॉन गेन एंथैल्पी आई माइनस फाइव हंड्रेड। जिसकी नेगेटिव में वैल्यू ज्यादा है, जिसकी नेगेटिव में वैल्यू ज्यादा है, वैसे तो अगर मैथ वाइज देखोगे तो minus three hundred minus five hundred कौन सी वैल्यू ज्यादा लगेगी? माइनस थ्री हंड्रेड। मैं ऐसा नहीं कह रहा हूं, मैं कह रहा हूं जिसकी भी नेगेटिव में वैल्यू ज्यादा है वो वैल्यू ज्यादा है, यानी कि वाई की इलेक्ट्रॉन गेन एंथैल्पी ज्यादा है देन एक्स, ठीक है सर। सर ज्यादा होने का मतलब क्या है? ये ज्यादा चाहता है कि मेरे पास इलेक्ट्रॉन आए, ये ज्यादा चाहता है मेरे पास इलेक्ट्रॉन, दोनों ही चाहते हैं कि दोनों ही आए, दो, दोनों के पास ही आए, बट अगर पूछा जाए कि किसकी ज्यादा है तो ये ज्यादा चाहता है, ठीक है सर। सर इलेक्ट्रॉन एफिनिटी क्या होती है? बस इनके साइन चेंज कर दो, इनके साइन चेंज कर दो, ठीक है। यानी कि अगर इसकी इलेक्ट्रॉन एफिनिटी पूछ ली जाए, दोनों में थोड़ा सा डिफरेंस होता है बट वो हम बात नहीं करेंगे, कोई मतलब नहीं है उसका। Plus three hundred kilo joule per mole, और इसकी electron affinity plus 500 kilojoule per mole. अगर पेपर में आ गया कि दोनों में से इलेक्ट्रॉन एफिनिटी किसकी ज्यादा है, एक्स की प्लस 300 है, वाई की प्लस 500 है, सिंपल किसकी है सर, वाई की। जिसकी इलेक्ट्रॉन गेन एंथैल्पी ज्यादा है उसकी इलेक्ट्रॉन एफिनिटी भी ज्यादा ही होगी, ठीक है। मैं तीसरी बार रिपीट कर रहा हूं, इलेक्ट्रॉन गेन एंथैल्पी की वैल्यू नेगेटिव में लिखी जाती है, ठीक, इसको लिख लें अपने नोट्स में। इलेक्ट्रॉन गेन एंथैल्पी की वैल्यू नेगेटिव में लिखी जाती है, ठीक। जितनी ज्यादा वैल्यू नेगेटिव में होगी, minus three hundred, minus five hundred, minus five hundred ज्यादा होगी, ठीक। और ज्यादा होने का मतलब क्या है, वो चाहता है उसके पास इलेक्ट्रॉन आए, वो चाहता है कि उसके पास इलेक्ट्रॉन आए, ठीक है। अब डिफरेंस दोनों में क्या है इलेक्ट्रॉन एफिनिटी में, बस ये याद रखना कि ये जीरो केल्विन पे डिफाइन की जाती है इलेक्ट्रॉन एफिनिटी, और ये किसी भी टेम्परेचर पे, एनी टेम्परेचर, एनी टेम्परेचर, ये जीरो केल्विन पे डिफाइन की जाती है। बस इतना सा डिफरेंस है दोनों में। बट हम दोनों, हम यहां पर सिर्फ ये बोल देते हैं साइन ऑपोजिट है, साइन ऑपोजिट है, ठीक है। फैक्टर्स जिनके ऊपर इलेक्ट्रॉन गेन एंथैल्पी डिपेंड कर दी है, ठीक है। क्या बोला था उसने, माइंड, माइंड के बाद क्या बोला था मेंडलीव ने, शार्प। और यहां पर किसके बारे में बात कर रहा है, अपनी बॉडी पार्ट के किसके बारे में बात कर रहा है, आईज। किसके बारे में बात कर रहा है, आईज के बारे में बात कर रहा है। सर ये एस क्या है, साइज। साइज जितना छोटा होगा एटम का, न्यूक्लियस के इलेक्ट्रॉन उतना पास आएगा, जितना पास आएगा इलेक्ट्रॉन गेन एंथैल्पी उतनी ज्यादा, इलेक्ट्रॉन गेन एंथैल्पी उतनी ज्यादा। मैं रिपीट कर रहा हूं, साइज एटम का जितना छोटा, जो भी बाहर से इलेक्ट्रॉन आ रहा है वो न्यूक्लियस के क्या आएगा उतना ही पास, इलेक्ट्रॉन गेन एंथैल्पी उतनी ही ज्यादा, ठीक है। साइज और इलेक्ट्रॉन गेन एंथैल्पी एक दूसरे के inversely proportional. S screening effect, sir क्या है स्क्रीनिंग इफेक्ट नहीं है ये, जस्ट वेट ए सेक, दोबारा लिख देते हैं बेटा, थोड़ा स्क्रीन में ग्लिच है आज, नेक्स्ट टाइम तक ठीक हो जाएगा। आइस के स्पेलिंग ही चेंज कर देते हैं ताकि प्रॉब्लम रहे ही ना।
पहले एस का मतलब है साइज, साइज इतना छोटा, ये बता दिया था सर, ये तो दोबारा आप बता रहे हो, इलेक्ट्रॉन गेन एंथैल्पी उतनी कम, ठीक। एक ई का मतलब है इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज। ये अब ये भी बताया इनडायरेक्टली, इससे जो भी इलेक्ट्रॉन आ रहा है अगर वो न्यूक्लियस के बहुत पास आएगा, ठीक है, तो दोनों के बीच में फोर्स ऑफ अट्रैक्शन क्या होगी, ज्यादा। फोर्स ऑफ अट्रैक्शन ज्यादा तो इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज ज्यादा, तो इलेक्ट्रॉन गेन एंथैल्पी भी क्या होगी, ज्यादा, ठीक। और देखिए एक और एस का मतलब क्या है, पहले ई का मतलब समझाता हूं, इलिप्टिसिटी ऑफ सबशेल। सर क्या बोल रहे हो ये ellipticity of subshell? Next page पे लिख रहा हूं मैं इसे, नेक्स्ट पेज पर लिख रहा हूं, जस्ट मतलब बता देता हूं। इलिप्टिसिटी ऑफ सबशेल बस बोलने के लिए ऐसा बोला गया जी। ये बेसिकली पता क्या है, ये पेनिट्रेशन इफेक्ट है, ये पेनिट्रेशन इफेक्ट है। जितना ज्यादा पेनिट्रेशन इफेक्ट उतनी ही ज्यादा electron gain enthalpy. Sir penetration effect क्या होता था, कौन सी सबशेल न्यूक्लियस के कितने पास होती थी, जो जितना पास होगी उसका इलेक्ट्रॉन गेन एंथैल्पी भी उतना ही क्या होगा, ज्यादा होगा। एक और ई आना है यहां पर, एस नहीं आना था, ई आना है। वो ई का मतलब क्या है, इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन। अगर स्टेबल है, सर स्टेबल कहने का मतलब इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन कब स्टेबल होती थी, जब वो हाफ फिल्ड होता था या फुली फिल्ड होता था। हाफ फिल्ड या फुली फिल्ड होता था तो वो क्या होता था, स्टेबल होता था। अगर स्टेबल होगा तो इलेक्ट्रॉन गेन एंथैल्पी कम होगी, ठीक है। अगर स्टेबल होगा तो इलेक्ट्रॉन गेन एंथैल्पी क्या होगी, कम होगी, ठीक है। अब मूव करते हैं जी आगे, ठीक है। नहीं पहले एक छोटी सी चीज बता लें फिर उसके बाद आगे। क्या है, variation of electron gain enthalpy in a period. फिर वही बात, आईज में से कौन सा ऐसा फैक्टर है जो लेफ्ट टू राइट जाने पर चेंज होता ही होता है, that is size. Size decrease होगा तो इलेक्ट्रॉन गेन एंथैल्पी क्या होगी, इंक्रीज होगी, ठीक। चलो ये तो चलो सर बात पता चल गई। जो पेपर में क्वेश्चन आता है वो आईज में से ही आएगा। जैसे कंपैरिजन करें बेरिलियम और बोरॉन में से, सर आपकी बात मान ली जाए तो लेफ्ट टू राइट जाएंगे, साइज डिक्रीज होगा, इलेक्ट्रॉन गेन एंथैल्पी क्या होगी, इंक्रीज। बट अगर बात करें हम बेरिलियम और boron, beryllium one S two, two S two, boron One S two, two S two, two P one. क्या आपको पता है ये ऑलरेडी हाफ फुली फिल्ड है, एस फुली फिल्ड है, स्टेबल है, जो भी स्टेबल होता था उसकी इलेक्ट्रॉन गेन एंथैल्पी बहुत कम आती थी, ठीक है। तो इसका मतलब बेरिलियम की इलेक्ट्रॉन गेन एंथैल्पी लो आएगी, ठीक है। और कंपैरिजन करें इधर, एक और क्वेश्चन करें, वो होगा नाइट्रोजन और ऑक्सीजन। अगर सर आपकी बात सच मान ली जाए, यहाँ बेरिलियम बोरॉन में से वैसे भी, अ, बोरॉन की ज़्यादा आनी चाहिए थी, बोरॉन की ही ज़्यादा आई भी है, ठीक है। बट यहाँ पर देखिए नाइट्रोजन और ऑक्सीजन में अगर हम कंपैरिजन करें, ठीक है, लिथियम बेरिलियम का अगर कंपैरिजन करते तो बेरिलियम की ज़्यादा आनी चाहिए थी, लिथियम बेरिलियम का कंपैरिजन करते तो बेरिलियम की ज़्यादा आनी चाहिए थी, बट आएगी किसकी, लिथियम की। बेरिलियम की कम क्यों आएगी, रीजन आपके सामने लिखा हुआ है। अच्छा, नाइट्रोजन और ऑक्सीजन का कंपैरिजन कर रहे हैं, ठीक है, आनी किसकी चाहिए, ऑक्सीजन की। लेफ्ट टू राइट जा रहे हैं, size decrease, electron gain enthalpy increase, ठीक है। यहां पर भी कंपैरिजन के लिए हमने एग्जाम्पल जो है वो गलत ले लिया, हमें एग्जाम्पल लेना था कार्बन और नाइट्रोजन का। एग्जाम्पल सही कर देता हूं बेटा मैं, कार्बन नाइट्रोजन का। लेफ्ट टू राइट जाते हैं, size decrease, electron gain enthalpy increase, तो नाइट्रोजन की ज्यादा होनी चाहिए, बट होगी किसकी ज्यादा, कार्बन की, यानी कि नाइट्रोजन की कम होगी। कारण इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन पता है, टू पी थ्री, फिर वही हाफ फील्ड है, हाफ फील्ड है, स्टेबल है, स्टेबल है, तो इलेक्ट्रॉन गेन एंथैल्पी लेस होगी, इलेक्ट्रॉन गेन एंथैल्पी लेस होगी, ठीक। आगे बढ़ते हैं, which of the following value of electron gain enthalpy बतानी है Na पॉजिटिव की। Na पॉजिटिव की इलेक्ट्रॉन गेन एंथैल्पी मतलब इलेक्ट्रॉन ऐड कर दो उसमें, ये बताना है। अगर आपको आई ई वन दे रखा है, आई ई वन मतलब फर्स्ट आयोनाइजेशन एनर्जी दे रखी है सोडियम की, अच्छा ये दे रखा है आपसे, ये वैल्यू दे रखी है और ऊपर वाली वैल्यू पूछी हुई है। क्या हमने रिएक्शन को रिवर्स कर दिया, रिएक्टेंट की जगह प्रोडक्ट, प्रोडक्ट की जगह रिएक्टेंट, तो ये प्लस फाइव पॉइंट वन था, ऊपर जाके क्या हो जाएगा माइनस फाइव पॉइंट वन। आंसर कहां पे आ जाएगा, ये रहा C option. Next, which of the following represents the correct order of increasing electron gain enthalpy with negative sign. पहले इसके लिए एक वेरिएशन पढ़ लें, वेरिएशन के बाद ये मैं क्वेश्चन कराता हूं। सर वेरिएशन पीरियड का पढ़ लिया था आपने, अब हमें पढ़ना ग्रुप का।
ग्रुप का टॉप टू बॉटम आईज में से साइज इंक्रीज होता है, साइज इंक्रीज तो इलेक्ट्रॉन गेन एंथैल्पी डिक्रीज, यानी कि ऊपर वाला ग्रुप के अंदर जो ऊपर वाला है उसकी आयनाइजेशन इलेक्ट्रॉन गेन एंथैल्पी ज्यादा आनी चाहिए और नीचे वाले की क्या आनी चाहिए, कम आनी चाहिए। बट ऐसा कई जगह पर नहीं होगा, जैसे फ्लोरीन, क्लोरीन, ब्रोमीन, आयोडीन। यहां पर अगर देखा जाए तो फिर फ्लोरीन की सबसे ज्यादा होनी चाहिए, बट ऐसा नहीं होगा, ऐसा नहीं होगा। ऑर्डर ये होता है। सर क्यों होता है ऐसा ऑर्डर? सर क्यों होता है ऐसा ऑर्डर? ठीक है कि फ्लोरीन की कम क्यों होती है एज कंपेयर टू क्लोरीन? ठीक है, पहले तो ये रहा ऑर्डर, और ऐसा है क्यों? Due to small size and high electron electron repulsion. Size छोटा होने के कारण और इलेक्ट्रॉन इलेक्ट्रॉन रिपल्शन ज्यादा होने के कारण, ठीक है, ये इसकी इलेक्ट्रॉन गेन एंथैल्पी क्या हो जाती है, कम हो जाती है। सिक्सटींथ ग्रुप में भी ऐसा ही होता है, सिक्सटींथ ग्रुप में भी ऐसा ही होता है। होना तो ये चाहिए कि ऑक्सीजन की सबसे ज्यादा होनी चाहिए, बट ऑक्सीजन की सबसे कम हो जाती है, ऑक्सीजन की सबसे कम हो जाती है, ठीक है, इलेक्ट्रॉन गेन एंथैल्पी इंक्रीजेस। फिर भाई ऑक्सीजन की कम क्यों होती है? छोटा साइज होता है, आपस में इलेक्ट्रॉन इलेक्ट्रॉन रिपेल कर रहे हैं, तो बेचारा जो बाहर से इलेक्ट्रॉन आएगा वो तो रिपल्शन ही फील करेगा ना। ये कुछ क्वेश्चंस थे बेटा इसके ऊपर। Which of the following represents the correct order of increasing electron gain enthalpy with negative signs of S, O, F and Cl? अभी अभी हम लोगों ने पढ़ लिया कि Cl की तो ज्यादा होगी, है ना, है ना, तो Cl की ज्यादा कहां नजर आ रही है मेरे को? एक तो यहां पे, एक यहां पे, ठीक। दूसरा हमने क्या पढ़ लिया था, सल्फर और ऑक्सीजन में से किसकी ज्यादा है? सल्फर की ज्यादा है। बस ये रहा आंसर, देखते ही आ गया। चारों कोई कंपैरिजन करने की जरूरत है ही नहीं आपको, ठीक है। नेक्स्ट एक और देखिए, आ, क्या सेम क्वेश्चन आ गया? हाँ वैसा ही है बट वो नहीं है। हाँ ठीक है ठीक है, एस एफ सी एल, फिर वही सी एल की सबसे ज्यादा और ऑक्सीजन की सबसे कम, सेम क्वेश्चन है बस अलग अलग ईयर में आया हुआ था, ठीक है, तो ऑप्शन नंबर बी। तो चलिए बेटा मूव करते हैं हमारे आज के इस चैप्टर के लास्ट टॉपिक की तरफ, ठीक है। और उस टॉपिक का नाम क्या है? दैट इज इलेक्ट्रोनेगेटिविटी। हमारी लास्ट टॉपिक इलेक्ट्रोनेगेटिविटी क्या होता है? अरे कुछ नहीं है यार, ये देखिए कोई भी आप दो एटम्स ले लीजिए जिन्होंने आपस में कोवलेंट बॉन्ड बना रखी हो, ठीक, कोवलेंट बॉन्ड बना रखी होगी तो इलेक्ट्रॉन इन्होंने आपस में क्या किए होंगे, शेयर किए होंगे, ठीक। अब इस शेयर्ड पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन को अपनी तरफ खींचने की टेंडेंसी वही क्या कहलाती है, इलेक्ट्रोनेगेटिविटी। भाई दो इलेक्ट्रॉन है, एक इसने दिया एक इसने दिया, दोनों ने आपस में बॉन्ड बना ली, ठीक। दोनों में से जो अपनी तरफ ज्यादा खींच लेगा इलेक्ट्रॉन को वो ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव है, जिससे दूर हो जाएंगे इलेक्ट्रॉन वो कम इलेक्ट्रोनेगेटिव है। जैसे यहां पर क्लोरीन मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव है और यहां पर ये हाइड्रोजन क्या है, लेस इलेक्ट्रोनेगेटिव। हालांकि इलेक्ट्रॉन दोनों ने एक एक दिया तो शेयर्ड पेयर बिल्कुल बीच में रहना चाहिए, बट ऐसा नहीं होगा, है ना। दो दोस्त हैं, मान लीजिए टू हंड्रेड रुपीज एक ने दिए हैं, टू हंड्रेड दूसरे ने दिए हैं, और गए हैं किसी रेस्टोरेंट में खाना खाने, शाही पनीर और साथ में बटर नान, ठीक है। तो दोनों ही वो शाही पनीर की कढ़ाई को अपनी तरफ खींचने की कोशिश करेंगे और दोनों में से कोई एक जो ज्यादा हेल्दी होगा और डेफिनेटली वो शाही पनीर की कढ़ाई उसकी तरफ ज्यादा खिंच जाएगी। यहाँ पर भी ऐसा ही हो रहा है कि इलेक्ट्रॉन तो दोनों ने एक एक दिया, बट ये ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव है, शेयर्ड पेयर को अपनी तरफ खींच लेगा। तो इसके ऊपर चार्ज कौन सा आएगा, डेल्टा नेगेटिव, डेल्टा पॉजिटिव, ठीक है। ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव पे डेल्टा नेगेटिव, दूसरे वाले पे डेल्टा पॉजिटिव। अब आगे बात करते हैं, ठीक है, सुनिए, इलेक्ट्रोनेगेटिविटी जो है किन के ऊपर डिपेंड करती है, फैक्टर्स अफेक्टिंग इलेक्ट्रोनेगेटिविटी। मैंने बोला था चार प्रॉपर्टीज मोस्ट इंपॉर्टेंट, चार वर्ड्स उसके लिए हम पढ़ेंगे। हम लोगों ने पढ़ लिया है जो मेंडलीव ने क्या बोला था, मेरी शार्प आंखें, ठीक है, किसके जैसी लगती थी उसकी आंखें, उसकी आंखें दिखती थी कुछ कुछ इसके जैसी। जो कैपिटल लेटर्स में लिखे हैं उनका मतलब है, जो स्मॉल लेटर में लिखे हैं उनका कोई भी मतलब नहीं है। H stands for hybridization. Sir hybridization क्या होता है पता ही है, नेक्स्ट हम केमिकल बॉन्डिंग मॉलिक्यूलर स्ट्रक्चर में हम लोग पढ़ेंगे, ठीक है। एंड हाइब्रिडाइजेशन में जितना ज्यादा एस करेक्टर होगा, जितना ज्यादा क्या होगा एस करेक्टर, उतनी ही ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिविटी होगी। ईएन लिख रहा हूं, ईएन का मतलब है इलेक्ट्रोनेगेटिविटी, यानी कि डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है। सर एस कैरेक्टर कैसे निकालते हैं, ठीक है, जैसे ये देखिए एस पी sp2 sp3, नाम से ही पता चल रहा है एक एस है एक पी है, टोटल दो हो गए, ठीक है। उसमें से एस कितने हैं, 1, तो परसेंटेज कितनी हो गई एस की, 1 डिवाइडेड बाय टोटल, टोटल मतलब 2 इंटू 100, 1 बाई 2 इंटू 100 यानी कि 50%। यहां पर एस का परसेंटेज कितना हो गया, 1 एस 2 पी, टोटल कितने हो जाएंगे 3, 1 डिवाइडेड बाय 3 इंटू 100, 33.33%। यहां पर 1 डिवाइडेड बाय 4, 1 एस 3 पी, तो 25%। जितना ज्यादा एस करेक्टर उतनी ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिविटी, ठीक। इधर से इधर जाएंगे, एस करेक्टर इंक्रीज, और अगर एस करेक्टर इंक्रीज होगा तो इलेक्ट्रोनेगेटिविटी भी क्या होगी, इंक्रीज। ओ, ओ में ऑक्सीडेशन स्टेट है सर, कौन सी ऑक्सीडेशन स्टेट, पॉजिटिव या नेगेटिव? अगर पॉजिटिव है तो वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है इलेक्ट्रोनेगेटिविटी, समझाता हूं, just give me a sec, ठीक है। और अगर नेगेटिव है तो वो इनवर्सली प्रोपोर्शनल है इलेक्ट्रोनेगेटिविटी के। नेक्स्ट पेज पे लिख लेते हैं, जैसे देखिए एक एफ ई टू पॉजिटिव है और एक एफ ई थ्री पॉजिटिव है। सर ये तो दोनों ही पॉजिटिव है, पॉजिटिव नेगेटिव वाला भी एग्जांपल देखते हैं, बट पहले दोनों पॉजिटिव देख लें। जितना ज्यादा पॉजिटिव चार्ज उतनी ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिविटी। इस पे 2 पॉजिटिव है, इस पे 3 पॉजिटिव है, तो कौन ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव हो गया, F E three positive is much more electronegative than F E two positive. इधर से इधर जाएंगे, इलेक्ट्रोनेगेटिविटी क्या होगी, इंक्रीज होगी, ठीक है। अब बात कर लेते हैं वो पॉजिटिव और नेगेटिव के बारे में। कोई पूछ ले एच पॉजिटिव और एच नेगेटिव, और सर ऐसा है भी क्यों, पॉजिटिव चार्ज बढ़ने से इलेक्ट्रोनेगेटिविटी बढ़ कैसे रही है? बेटा पॉजिटिव चार्ज ज्यादा होने का मतलब है इलेक्ट्रॉन की कमी है बहुत ज्यादा, और जितनी ज्यादा इलेक्ट्रॉन की कमी होगी वो इलेक्ट्रॉन को उतना ज्यादा क्या करेगा, अट्रैक्ट करेगा अपनी तरफ, ठीक है। वही हो रहा है यहां पर भी, एच पॉजिटिव एच नेगेटिव, यहां पर इलेक्ट्रॉन की कमी है, यहां पर इलेक्ट्रॉन का एक्सेस है, जहां पर इलेक्ट्रॉन की कमी है वो इलेक्ट्रॉन को अपनी तरफ ज्यादा अट्रैक्ट करेगा। तो इधर से इधर आएंगे, इलेक्ट्रोनेगेटिविटी क्या होगी, इंक्रीज, ठीक है। सॉरी एक पीछे चलना था, हाँ ठीक है। नाउ एस, सर ये एस क्या है, एस स्टैंड्स फॉर साइज। जितना साइज छोटा होगा, जो भी शेयर्ड पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन है उतना पास होगा, जितना पास होगा न्यूक्लियस के जितना पास होगा उसको अट्रैक्ट भी वो उतना ही ज्यादा करेगा। मैं रिपीट कर रहा हूं, जितना साइज छोटा होगा तो न्यूक्लियस के शेयर्ड पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन उतना क्या होगा, पास होगा, पास होगा तो अट्रैक्ट भी ज्यादा करेगा, यानी कि साइज कम इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ज्यादा। Size is inversely proportional to electronegativity, ठीक है। और ये रहा लास्ट इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज।
पता ही है ना कि इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज क्या होता है, न्यूक्लियस की आउटरमोस्ट शेल के इलेक्ट्रॉन पर अट्रैक्शन, अगर वो ज्यादा है तो इलेक्ट्रोनेगेटिविटी भी क्या होगी, ज्यादा, अगर वो कम है तो इलेक्ट्रोनेगेटिविटी भी क्या होगी, कम। ये चार फैक्टर्स थे, ठीक है। अब इन्हीं के ऊपर हमें पढ़ना है आगे। Variation of electronegativity in a period. Left to right जाते हैं, आप सबको पता है साइज क्या होता है, डिक्रीज। साइज डिक्रीज होगा, अभी अभी पढ़ा था, तो इलेक्ट्रोनेगेटिविटी क्या होगी, इंक्रीज। ये पढ़ा ना अभी, ए कहां पढ़ा, ये रहा। साइज और इलेक्ट्रोनेगेटिविटी एक दूसरे के क्या है, इनवर्सली प्रोपोर्शनल, ठीक है। Size decreases, therefore electronegativity increases. Now variation, fluorine is the most electronegative element. Variation of electronegativity in a group. Top to bottom जाएंगे, साइज क्या होगा, इंक्रीज, तो इलेक्ट्रोनेगेटिविटी क्या होगी, डिक्रीज। साइज क्या होगा, इंक्रीज, तो इलेक्ट्रोनेगेटिविटी क्या होगी, डिक्रीज होगी, ठीक है। Caesium is the least electronegative element, उसके नीचे फ्रांसियम भी होता है बट रेडियो एक्टिव है, वो हमें बात नहीं करनी है उसके बारे में, ठीक है। चलिए, ये तो वेरिएशन हो गए। अब हमें जो मेन बात पढ़नी है इसमें इलेक्ट्रोनेगेटिविटी में, वो पढ़नी है इसके applications. Sir, applications of electronegativity, पहला काई ए माइनस काई बी। अरे सर ये क्या लिख दिया है, ये इलेक्ट्रोनेगेटिविटी के डिफरेंस है। This is electronegativity of A minus electronegativity of B. अगर इसका डिफरेंस जीरो आया, जीरो कहने का मतलब है दोनों की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी क्या है, सेम। सेम कहने का मतलब है टग ऑफ वॉर जैसा, जैसे एक दो ट्विंस हो जाए, दोनों में ये सेम ही एनर्जी हो, तो टग ऑफ वॉर खेलेंगे अगर, तो बिल्कुल जो रस्सी है वो बिल्कुल क्या रहेगी, बिल्कुल बीच में रहेगी, किसी पर भी कोई भी चार्ज डेवलप नहीं होगा, ठीक है। काई ए माइनस काई बी जीरो आएगा अगर, तो बॉन्ड क्या होगी, हंड्रेड परसेंट कोवलेंट, क्योंकि कोई भी चार्ज डेवलप ही नहीं होगा, कोई किसी पे पॉजिटिव नहीं आएगा, किसी पे नेगेटिव नहीं आएगा, जिसकी तरफ ज्यादा इलेक्ट्रॉन चले जाते उसमें नेगेटिव आता, पार्शियल नेगेटिव, जिससे दूर हो जाते उस पर पॉजिटिव आता, बट ऐसा कुछ भी नहीं होगा, ठीक है। सेकंड, अगर काई ए माइनस काई बी कुछ है तो, वैल्यू कुछ है तो, but it is less than one point seven, one point seven, ठीक है, then bond is more covalent and less ionic. इसका मतलब समझाता हूं मैं।
भाई चार्ज तो डेवलप होंगे, ऑब्वियस सी बात है, ठीक है, क्योंकि आपकी बार इलेक्ट्रोनेगेटिव डिफरेंस है, जो एक ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव होगा एक कम इलेक्ट्रोनेगेटिव होगा, बट, बट चार्ज बहुत ज्यादा डेवलप नहीं होंगे, यानी कि शेयरिंग वाला पोर्शन क्या रहेगा ज्यादा, तो बॉन्ड ज्यादा कोवलेंट लगेगी और आयनिक कैरेक्टर क्या होगा, कम होगा। अगर chi A minus chi B is equal to 1.7 आ गया तो bond is 50% covalent, 50% ionic, half covalent और हाफ आयनिक, ठीक है। और अगर इससे ज्यादा हुआ इलेक्ट्रोनेगेटिविटी डिफरेंस, अगर इससे भी ज्यादा हुआ इलेक्ट्रोनेगेटिविटी डिफरेंस 1.7 से भी ज्यादा, तो बॉन्ड इज मोर आयनिक, यानी कि 60% आयनिक कैरेक्टर या 65% आयनिक कैरेक्टर या 53% ionic character, bond is more ionic and less covalent, ठीक। Sir percentage of ionic character या कोवलेंट कैरेक्टर निकालते कैसे हैं? आज भी मैंने बोला था क्लास में कि आप इलेक्ट्रोनेगेटिविटी डिफरेंस की हेल्प से फाइंड आउट कर सकते हैं। कैसे? यहां पर लिख रहा हूं, यहां पर लिख रहा हूं, दैट इज 16 ब्रैकेट में chi A minus chi B plus 3.5 chi A minus chi B का होल स्क्वायर, ठीक है। काई ए क्या है? इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ए की, काई बी क्या है? इलेक्ट्रोनेगेटिविटी बी की। अगर आपको आयनिक कैरेक्टर की परसेंटेज पता चल जाए तो कोवलेंट अपने आप पता चल जाएगी। मान लो 83% आयनिक कैरेक्टर आया तो कोवलेंट कैरेक्टर कितना होगा? 100 माइनस 83 दैट इज 17%। तो आपकी ये कुछ एप्लीकेशंस थी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी की, ठीक है। और बात करते हैं, आपने देखा होगा अलग अलग सब्सटेंस, जैसे ये देखो HOCl, क्या इसमें OH ग्रुप है? यस सर, इसमें OH ग्रुप है। इसको वाटर में डालते हैं ना तो ये H पॉजिटिव आयन देता है। आप चाहे यहां पर H पॉजिटिव लिखना है तो H पॉजिटिव लिख लो, H3O पॉजिटिव लिखना है तो H3O पॉजिटिव लिख लो, मतलब दोनों का क्या है? सेम, यानी कि ये एसिड की तरह काम कर रहा है, है ना। बट इसमें देखो जरा NaOH, इसको अगर वाटर में डालेंगे Na पॉजिटिव OH नेगेटिव, ये वाटर में डालते हैं तो ये बेस की तरह काम कर रहा है, OH नेगेटिव आयन दे रहा है। सर ऐसा कैसे? How will we come to know? Same substance, उसमें भी OH ग्रुप है, उसमें भी OH ग्रुप है, कैसे पता चलेगा कोई एसिड की तरह काम कर रहा है या बेस की तरह काम कर रहा है? ठीक है, ये डिपेंड कर रहा है किस एटम के साथ बॉन्ड बनी है। ये वाली बॉन्ड, ये, इसको मैं M से डिनोट करूंगा। किससे डिनोट करूंगा? M से। M का मतलब कोई भी एलिमेंट, कोई ऐसी कोई स्पेसिफिकेशन नहीं है, ठीक है। अगर काई ओ, पहली बात काई ओ का मतलब समझ आ गया, electronegativity of O minus electronegativity of element. Element मतलब यही जैसे यहां पर Cl है, ठीक है। अगर ये ग्रेटर देन आई, अगर ये ग्रेटर देन आई, ठीक है, ग्रेटर देन वो आएगी इसके केस में, यहां पर लेस देन आएगी। Chi O minus chi H is less than chi O and chi M. अगर ऐसा हुआ तो it will act as an acid. और अगर, अगर ऐसा आया बेटा chi O minus chi H is greater than, यहां पर लेस देन आएगा ऊपर वाले में, ये गलत लिख दिया मैंने, बोला सही था, ये ग्रेटर है ये लेस है, काई ओ माइनस काई एम, पता है ना यहां पर एम क्या है, यहां पर ये सोडियम है एम, ठीक है, तो ये बेस की तरह काम करेगा। पेपर में क्वेश्चन आया हुआ है, बस करना क्या है, इलेक्ट्रोनेगेटिविटी की वैल्यूज रखनी है, ठीक है, डिफरेंस निकाल के देख लेना। अगर ऑक्सीजन हाइड्रोजन का ज्यादा है ऑक्सीजन और जो भी वो एलिमेंट था उसके कंपैरिजन में, तो ये एसिड की तरह काम करेगा, अदरवाइज ये बेस की तरह काम करेगा, ठीक है। नेचर ऑफ ऑक्साइड्स के बारे में भी बता देते हैं, जैसे कोई पूछ ले कि सोडियम ऑक्साइड बताओ एसिडिक है, बेसिक है कि न्यूट्रल है कि एम्फोटेरिक है। जो ऑक्सीजन से जितना दूर होता है, जैसे periodic table में ऑक्सीजन आपको पता कहाँ है, सोडियम आपको पता कहाँ है, बहुत दूर दूर है, तो इनकी ऑक्साइड जो है, जिनको मेटल ऑक्साइड्स भी आप जनरली बोल देते हैं, वो बेसिक नेचर की होती है, ठीक है। नॉन मेटल की oxide, sulphur dioxide, sulphur trioxide, NO2, ये ऑक्सीजन के बिल्कुल पास पास होते हैं, ठीक है। इनकी ऑक्साइड जो है वो एसिडिक नेचर की होती है। मेटल ऑक्साइड्स बेसिक नेचर की होती हैं जनरली, एसिडिक ऑक्साइड्स जो हैं वो जनरली नॉन मेटल की ऑक्साइड्स एसिडिक नेचर की होती हैं, ठीक है। जो आपके काम आ सकता है नेचर ऑफ ऑक्साइड्स में वो ये है, एम्फोटेरिक ऑक्साइड्स। उसके लिए एक छोटा सा हमने निमोनिक बना रखा है, वो ये है, भाई सब जाप करो, है ना। B stands for beryllium oxide, S stands for SNO, tin oxide, Z stands for ZnO, A stands for Al2O3 and P stands for PbO, lead oxide. ये सारी की सारी एम्फोटेरिक ऑक्साइड्स हैं, इनको याद करके जाइएगा। पेपर में एज इट इज क्वेश्चन पूछ लिया जाता है चारों में से, व्हाट डू कॉल इट, के एम्फोटेरिक ऑक्साइड कौन है, ठीक है। एम्फोटेरिक का मतलब तो पता है ना, जब वो एसिड के साथ एक्ट करती हैं तो बेस की तरह काम करती हैं, बेस के साथ एक्ट करती हैं तो एसिड की तरह काम करती हैं, ठीक है। और नेक्स्ट है न्यूट्रल ऑक्साइड्स। कुछ न्यूट्रल ऑक्साइड्स के नाम बता रहा हूं, बाकी आगे भी Chapters पढ़ेंगे हम लोग, पी ब्लॉक वगैरह में वहां पर भी बताएंगे। सीओ हो गया, एन टू ओ हो गया, एनओ हो गया, ठीक है। ये कुछ एग्जाम्पल्स हैं किसके, न्यूट्रल ऑक्साइड्स के, ठीक है। तो यहां पर बेटा हमारा ये चैप्टर जो है ये फिनिश होता है, ठीक है। Thanks for giving us your time and make sure करिएगा कि आप इसको रिवाइज ज़रूर करें। इसके बाद एक शीट मिलेगी आपको कल तक, आप उसको ज़रूर सॉल्व करें, ठीक है। इसके नोट्स आप डाउनलोड कर सकते हैं, पूरी इंफॉर्मेशन यहाँ पर दी गई है हमारे PW APP में से कैसे आ, करना है। मैं आपसे नेक्स्ट क्लास में मिलूंगा। Thanks for giving us your time. Thank you बच्चों।